harekrishna. तो आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस सत्र में हम श्रीमद् भागवत के प्रथम स्कंद के 12वें, 16वें और 17वें अध्याय पर चर्चा करेंगे। और ये प्रश्न हम अपने समाज में जब भी चर्चा करने बैठते हैं तो बहुत बात करते हैं हम सब लोग कि समाज में शांति क्यों नहीं है, क्यों हर कोई अशांत है। और ये भी प्रश्न हमेशा उठता है कि ये अशांति का कारण क्या है। और जब भी ये प्रश्न उठता है कि अशांति का कारण क्या है, तो सब लोग एक दूसरे के ऊपर ब्लेम गेम खेलना चालू कर देते हैं, फिंगर पॉइंट करने लगते हैं कि इनकी गलती है, इनके कारण कि समाज में सुधार नहीं हो पा रहा है। तो बोले जो व्यापारी वर्ग है उसकी गलती है, कोई कहेगा कि समाज के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनकी गलती है, कोई कहेगा कि जो समाज को बनाने वाला घटक सबसे बड़ा है वो नागरिक है, वही नियम का पालन नहीं कर रहे हैं। तो भागवतम के आधार पे क्या कारण है, क्यों समाज में अशांति है, इसको आज हम समझेंगे। अशांति होती है जब धर्म का अभाव होता है, और धर्म वस्तुतः क्या होता है सामाजिक स्तर पर, उसको हम समझेंगे। क्योंकि पहले ही भगवान समझा चुके कि सवे पुंसा परो धर्मो यथो भक्तिरधोक्षजे। तो इंडिविजुअल लेवल पे तो सबका धर्म क्या है, भगवान की भक्ति करना है, लेकिन एक सामाजिक स्तर पे धर्म का पालन क्या होता है और कैसे भक्ति का इंडिविजुअल स्तर पे पालन करते हुए समाज धार्मिक बनता है, सच में धर्म क्या होता है, या कोई हमसे कभी डिस्कस करे तो धर्म के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, पिलर्स क्या होते हैं। और दूसरी बात है कि वस्तुतः किसी की केयर करना क्या होता है। जैसे हम सब देखते हैं अपने समाज में, अपने आसपास आप देखिए, आपके यहाँ जो काम करने वाली मेड आती होगी वो कितनी मेहनत से पूरा दिन भर लगी रहती है अलग-अलग घरों में, क्यों? ताकि उसके बच्चों को एक अच्छा एजुकेशन दे सके। और वहीं पे हम देखते हैं कि <clears throat> जो लेबरर्स हैं वो सुबह से निकल जाते हैं, हार्ड लेबर करते हैं, दिन भर मेहनत करते हैं ताकि वो अपना दो वक्त का जो भोजन है उसका इंतजाम कर सकें। तो एक तरफ हम देखते हैं कि बेसिक केयर करने के लिए कितनी स्ट्रगल है लोगों के जीवन में, और एक तरफ हम देखते हैं कि सामाजिक स्तर पे जिनको सब कुछ मिला हुआ है वो किस प्रकार से उनके जो डिपेंडेंट्स हैं उनकी केयर नहीं करते, ध्यान नहीं रखते हैं। तो ये बात भी आज हम समझेंगे कि वस्तुतः केयर करना क्या है। तो एक जब पिता बाहर जा रहा है काम के लिए, एक माता जब वरीड होती है कि <clears throat> मेरे बच्चे ने टिफिन खाया कि नहीं खाया, एक पेरेंट्स जो मिलके बहुत मेहनत कर रहे हैं कि सेविंग कर सकें ताकि उनके बच्चों का भविष्य सुधर जाए। एक डॉक्टर जो रात को लगा हुआ है ऑपरेशन करने के लिए ताकि उस मरीज की जान बच जाए, जिससे उसका कोई लेना देना नहीं है, सामाजिक स्तर पे छोड़ के कोई पर्सनल उसका कोई गिव एंड टेक नहीं है। एक इंजीनियर जो इतनी मेहनत करके एक पुल बना रहा है ताकि लोगों का आवागमन सुधर जाए। तो ये सब जो अपना अपना कार्य कर रहे हैं, ये अपने अपने स्तर पे केयर कर रहे हैं, भारत की केयर कर रहे हैं, समाज की केयर कर रहे हैं, विश्व की केयर कर रहे हैं, लेकिन वस्तुतः केयर करना क्या होता है? तो ये दो बहुत बड़े प्रश्न हैं जिनका उत्तर हमें इस सत्र में मिलेगा भगवान के ज्ञान के आधार पे। तो हम सब ने देखा है कि भगवान की जो कथा है वो न केवल हमें भगवान के बारे में, आध्यात्मिक लोक के बारे में शिक्षा देती है, वो हमें समाज में कैसे हमें जीना है इसकी शिक्षा भी देती है। अर्थात वो वैल्यू एजुकेशन भी है, वो नैतिकता की शिक्षा भी देती है। इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है इन्हीं श्लोकों के मध्य भगवान ने कहा कि अगर किसी को यमराज से बचना है तो उसका तरीका क्या है? उसका तरीका एक ही है कि भगवान का नाम लिया जाए और भगवान की कथा का श्रवण किया जाए। क्योंकि भगवान की कथा का श्रवण कैसे है? जैसे अमृत का पान करना है। तो श्रीमद् भागवतम को अगर सिस्टमेटिकली समझा जाए तो ऐसा हो गया कि हम सब मिलके अमृत का पान कर रहे हैं। और अमृत हमें कौन प्रदान कर रहे हैं? स्वयं भगवान हमें अमृत प्रदान कर रहे हैं। अब इस अमृत में दो कंपोनेंट है। एक अमृत का कंपोनेंट है भगवान की कथा, जैसे दशम स्कंद के अंदर, और एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है इस अमृत का, वो है कि कृष्ण कथा
आवाज प्रभु जी रुक गई है, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम है।
और भगवान के शुद्ध भक्तों की कथा। श्रवणम जो है पूरा होता है। तो कोई कहे कि मैं तो हो गया, नहीं, श्रवण कब पूरा होता है? जब भगवान की इतने समय से कर रहे हैं, और इसमें हमने देखा कि कैसे वो रक्षा की गर्भ के अंदर वो बताते हुए बात ये होने लगती है कि फिर भगवान कुंती महारानी की स्तुति सुन के रुक जाते हैं और उसके बाद वो चले जाते हैं भीष्म देव के पारायण का दर्शन करने के लिए और अपने दर्शन देने के लिए।
शुद्ध भक्त हैं तो वो भी जाने की सोचने लगते हैं। तो इस प्रकार से ये सारी चर्चाएं चल रही हैं। उस दौरान युधिष्ठिर महाराज के बारे में बताया जाता है कि युधिष्ठिर महाराज कैसे एक बहुत ही आदर्श वैष्णव राजा हैं, किस प्रकार से वो भगवान की भक्ति भी कर रहे हैं लेकिन एक बहुत अच्छे प्रकार से भगवान की सेवा भी कर रहे हैं। और वो भगवान से उनको इतना लगाव है कि भगवान को वो हस्तिनापुर छोड़ के जाना ही नहीं देना चाहते। लेकिन भगवान के जो भक्त हैं वो तो द्वारका में भी हैं, तो इसलिए भगवान प्रार्थना करते हैं और फिर वो उन्हें आज्ञा दे देते हैं, क्योंकि युधिष्ठिर महाराज टेक्निकली भगवान से एज में बड़े हैं, तो उस मर्यादा में वो उन्हें फिर कह देते हैं कि ठीक है, अब आप जो है द्वारका जा सकते हैं। तो भगवान हस्तिनापुर से द्वारका जा रहे हैं, तो हस्तिनापुर जिनको अभी तक संग मिल रहा था भगवान का, अब उनको भगवान से वियोग का अनुभव होगा। और भगवान अब पहुंच जाएंगे द्वारका, तो द्वारका वासियों को एक संयोग का अनुभव होगा कि किस प्रकार से भगवान को इतने समय के बाद वो फिर से देखेंगे। तो भगवान क्यों हस्तिनापुर अब छोड़ के जा रहे हैं? क्योंकि अब उन्हें पता है कि हस्तिनापुर एक सुरक्षित हाथ में है, एक ऐसे राजा के हाथ में है जो कि एक बहुत बड़ी कुरु वंश की मर्यादा का भी पालन करेंगे और वो बहुत अच्छे से अपनी प्रजा पर राज भी करेंगे। क्योंकि युधिष्ठिर महाराज की अपनी कोई आइडियोलॉजी नहीं है। उन्होंने क्या निर्णय लिया है कि वो तो केवल भगवान के रिप्रेजेंटेटिव बन के राज करेंगे। तो जब वो भगवान के रिप्रेजेंटेटिव बन के भगवान की तरफ से राज करेंगे तो क्या होगा? बहुत अच्छे से वर्षा भी होगी, पृथ्वी बहुत सारा धन धान्य भी उत्पन्न करेगी और गायें इतनी खुश होंगी कि वो जहां जहां जाएंगी तो वो अपने आप ही उनके स्तनों से जो है वो दुग्ध निकलते रहेगा। ऐसा जो जब एक अच्छा राजा राज करता है तो इस प्रकार से धरती माँ भी प्रसन्न रहती है और वो भी अपनी सारी जितने उनके ट्रेजर्स हैं वो सब दे देती है। और अब जब भगवान जा रहे हैं द्वारका से, द्वारका की ओर पहुंच रहे हैं, तो द्वारका वासियों को पता लग जाता है कि भगवान आने वाले हैं। तो भगवान कैसे बताते हैं कि वो आ गए हैं? भगवान का बात बहुत सुंदर शंख है, उसको वो ध्वनि करते हैं, उसको बजाते हैं और वो ध्वनि सुन के सब द्वारका वासी हर्षित हो जाते हैं जो अभी तक बहुत दुखी थे कि भगवान क्यों वापस नहीं आ रहे। और फिर भगवान का सुंदर दर्शन करने के लिए वो पूरे पथ में दोनों तरफ भीड़ लग जाती है, लोग छत पर खड़े होकर फूलों की वर्षा कर रहे हैं और भगवान का बहुत ही सुंदर स्वागत होता है। और भगवान भी सबकी आयु के आधार पे उनके साथ आदान प्रदान करते हैं। जो उनसे बड़े हैं उनके पैर छूते हैं, जो उनसे उनके हम वयस्क हैं उनके वो गले मिलते हैं, जो छोटे हैं उनको आशीर्वाद देते हैं, और इस प्रकार से भगवान वापस द्वारका आ जाते हैं। अब यहाँ युधिष्ठिर महाराज का राजपाट बड़ा अच्छा चलने लगता है और परीक्षित महाराज का भी जन्म हो गया है। अब परीक्षित महाराज का जब जन्म हुआ है तो युधिष्ठिर महाराज क्योंकि एक राजा हैं, तो वो उनकी बहुत इच्छा है ये जानने की कि हमारा जो अगला उत्तराधिकारी है, क्योंकि अब अकेले परीक्षित बचे हैं, बोले हमारा अगला जो उत्तराधिकारी है उसका भविष्य कैसा है, वो कैसा राज करेगा, क्या वो एक अच्छा राजा होगा कि नहीं होगा। तो वो क्या करते हैं, वो वहाँ पे जो बहुत प्रकांड पंडित हैं, ज्योतिषी हैं, उनसे पूछते हैं कि इनकी कुंडली बनाइए और इनका भविष्य क्या होगा ये बताइए। अब परीक्षित महाराज कौन है? हमने पिछले सत्रों में जाना है कि परीक्षित महाराज तो स्वयं भगवान का दर्शन कर चुके हैं जब वो माँ की गर्भ में है, इंट्रा यूट्राइन उनको दर्शन हुआ है, और उनकी जो पूरा शरीर है वो तो ब्रह्मास्त्र से पूरा खत्म हो गया था, तो उनको नया शरीर मिला है भगवान की कृपा से। और वो जो भगवान के उन्होंने सुंदर दर्शन किए हैं तो वो बाहर आके हर किसी में वही छवि ढूंढने का प्रयास करते रहते। तो सबसे वो पूछते रहते हैं वो छवि कौन सी है, वो कौन थे जिनका मैंने दर्शन किया था, वो सुंदर से कौन थे। क्योंकि वो परिईक्षते अर्थात वो सबको देखते हैं, सबको देख के क्या ढूंढने का प्रयास करते हैं, भगवान की उस छवि को ढूंढने का प्रयास करते हैं। तो परिईक्षते मतलब सबको देखना, कंप्लीटली देखना, सब में भगवान के दर्शन करना। तो ऐसे हैं परीक्षित महाराज। तो ऐसे परीक्षित महाराज, इसलिए उनका नाम परीक्षित रखा जाता है। और फिर क्या होता है, ये महान राजा है जो बहुत अच्छे तरीके से राज करेंगे, क्योंकि उसी समय बता दिया जाता है कि तस्मा नामना विष्णुरात इति लोके भविष्यति। बोले इनका नाम क्या होगा? बोले इनका नाम है विष्णुरात। विष्णुरात का अर्थ होता है जिनकी गर्भ में भगवान विष्णु ने रक्षा की है। तो इति लोके भविष्यति न संदेहो महाभागा महाभागवतो महान। तो बोले कोई संदेह नहीं कि ये बहुत महान भाग्यवान है और ये बहुत महान राजा भी बनेंगे। और ऐसे जो लोक विख्यात होंगे इनका नाम रखा जाएगा परीक्षित। परीक्षित इति यत प्रभु। तो इनका नाम क्या रखा जाएगा? परीक्षित रखा जाएगा, क्योंकि हमेशा ये केवल भगवान का इंप्रेशन सब जगह ढूंढते रहते हैं। तो यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण बात Śrīla Jīva Gosvāmī हमें सिखाते हैं कि ये एक छोटे से बालक थे और अभी वो भगवान की छवि को सब में ढूंढने का प्रयास करते हैं। बोले ऐसा क्यों हो रहा है? बोले ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जब वो गर्भ में हैं तब उनको ये संस्कार मिले हैं।
तो अगर हमें भी अपने बच्चों को ऐसा भक्त बनाना है जैसे परीक्षित महाराज है, तो क्या करना होगा? हमें वो संस्कार उन्हें आरंभ से देने होंगे। कई बार हमें लगता है कि बड़े हो जाएंगे तब वो समझेंगे और तब वो करेंगे, वो भी सही बात है, हो सकता है ऐसा हो, उनका भाग्य जाग जाए। लेकिन माता-पिता का कर्तव्य क्या है, या वस्तुतः अपने जो भी डिपेंडेंट है उनकी सही में केयर करना क्या होता है? तो सही में केयर करना क्या है कि उनको भक्ति में लगाना। तो जब वो भक्ति में लगेंगे और बचपन से लगेंगे तो वो इम्प्रेशंस उनके आगे भी जीवन भर रहेंगे। हो सकता है टीनेजर होते होते थोड़े बहुत वो डावाडोल हो जाए, लेकिन वो पुराने संस्कार उनके काम आएंगे और वो वापस घूम के उसी अनुभव पे आ जाएंगे जो हमने उन्हें बचपन में दिया। इसलिए बहुत आवश्यक है कि अगर फर्स्ट क्लास devotee बनाना है तो Srila Prabhupada कहते हैं कि फर्स्ट क्लास devotee जैसे ध्रुव महाराज हैं, जैसे प्रहलाद महाराज हैं, जैसे परीक्षित महाराज हैं, तो इन सब ने बचपन से ही क्या किया है, भगवान के बारे में सुना है, दर्शन किया है, उनके लिए प्रार्थनाएं की हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये प्रश्न उठता है कि एक तरफ अभिमन्यु जो हैं उनको भगवान ने वध होने से नहीं बचाया चक्रव्यूह में, भगवान ने पांच पांडवों के पुत्रों को भी सोते हुए जब वध हो गया तो उनको भी नहीं बचाया। तो भगवान ने फिर परीक्षित को क्यों बचाया? भगवान किसी को बचाते हैं और किसी को नहीं बचाते हैं। ये भगवान की पार्शियलिटी नहीं है क्या, जिस पे हम पिछले सत्र में भी चर्चा कर रहे थे? तो बात यह है कि भगवान ने परीक्षित को क्यों बचाया, इस पे बहुत विस्तार से हम समझ सकते हैं, बहुत सारी टीकाएं हैं। लेकिन बात यह है कि ये अकेले अब जो है इस वंश में बचे थे और इस बात के लिए बहुत आवश्यक था कि आगे ये वंश चले, क्योंकि भगवान ऐसा चाहते हैं, इसलिए उन्होंने परीक्षित महाराज को की रक्षा की गर्भ के अंदर। और जब परीक्षित महाराज का जन्म हो गया और वो उनके बारे में भविष्यवाणी हो गई कि वो बहुत अच्छे राजा बनेंगे, तो उनकी तुलना की गई कि परीक्षित कैसे राजा बनेंगे। तो बोले वो ऐसे राजा बनेंगे जैसे इक्ष्वाकु थे, वो ऐसे राजा बनेंगे जैसे रामचंद्र जी थे, जो अपने जो प्रॉमिस कर लेते थे उनको कभी वो ब्रेक नहीं करते थे। वो ऐसे दानवीर बनेंगे जैसे शिवी महाराज थे, वो इतने प्रसिद्ध होंगे जैसे भरत महाराज थे, वो ऐसे धनुर्धर बनेंगे जैसे अर्जुन है। वो ऐसे सबको रक्षा करेंगे और सबको वो माफ कर देंगे जैसे धरती माता, हम पैर भी रखते लेकिन वो हमें माफ कर देते। लेकिन उसके बाद भी वो ऐसे स्ट्रांग रहेंगे जैसे कोई शेर होता है।
और युधिष्ठिर महाराज के समान वो सबके प्रति समभाव रखेंगे। तो इस प्रकार से भगवान कृष्ण के दिखाए हुए रास्ते पे युधिष्ठिर महाराज भी चलेंगे और इसी रास्ते पे आगे परीक्षित महाराज भी चलेंगे। तो इतनी महान उनके अंदर सारी विशेषताएं रहेंगी। लेकिन फिर ये भी भविष्यवाणी हो गई कि इनकी मृत्यु जो है एक सर्प होगा, उनके डसने से होगी तक्षक के, और ये लेकिन उस संकट की घड़ी को भी अपने जीवन में एक बहुत अच्छा मोड़ दे देंगे, क्योंकि ये अपना अंत समय भगवान की कथा श्रवण करते हुए बिताएंगे। तो इस प्रकार से ये भविष्यवाणी तो हो जाती है कि परीक्षित महाराज का पूरा जीवन कैसे बीतेगा। और फिर हमने देखा पिछले सत्र में कि किस प्रकार से भगवान के धराधाम छोड़ने के बाद पांडव भी निर्णय कर लेते हैं कि अब हम भी हिमालय की तरफ जा रहे हैं, और वो क्या करते हैं, परीक्षित महाराज को राजा बना देते हैं। अब परीक्षित महाराज राजा बन गए हैं और वो बहुत अच्छे से राज कर रहे हैं। जैसे युधिष्ठिर महाराज ने तीन तीन अश्वमेघ यज्ञ किए थे, वैसे ही परीक्षित महाराज भी तीन तीन अश्वमेघ करते हैं। और उसी समय उनको ये समझ में आता है कि ये अब जैसा पहले समाज चल रहा था वैसा नहीं चल रहा है, कुछ तो डिस्टरबेंस उन्हें समझ में आता है। उन्हें कुछ ऐसी न्यूज़ भी मिलती है कि कहीं कहीं डिस्टरबेंस ज़्यादा बढ़ गया है। हमने पहले ही सत्र में जब भागवत का पहला अध्याय समझा था, तब हमने एक बहुत महत्वपूर्ण श्लोक पे चर्चा की थी कि प्रायण अल्पायुष सभ्य कला अस्मिन युगे जना मंदा सुमंद मतियो मंद भाग्या उपद्रता। तो क्या होगा, कलयुग के अंदर एक तो अल्प आयु हो जाएगी सब लोगों की, और फिर उसके बाद बुद्धि भी मंद हो जाएगी, भाग्य भी मंद हो जाएगा। तो ऐसे लोग कलयुग में रहेंगे। तो ये जो संधि काल चल रहा था द्वापर और कलयुग का, अब भगवान जैसे ही धराधाम छोड़ते हैं कलयुग आरंभ हो जाता है, और कलयुग धीरे धीरे अब अपने पराकाष्ठा पे ऊपर चढ़ेगा। अब कलयुग पराकाष्ठा पे चढ़ेगा तो प्रश्न उठता है कि कलयुग में ऐसा क्या होगा जो द्वापर में नहीं होता है। बोले नॉर्मल लोगों के अंदर भी इतनी कलह आ जाएगी, लड़ने की भावना आ जाएगी, छोटी छोटी बात पे इतना ज़्यादा मिसमैनेजमेंट होगा, अधर्म होगा। तो वहाँ पर जो कथा चल रही है तो प्रश्न उठता है कि फिर कली को मार क्यों नहीं देते, कली का वध कर दिया जाए, कलयुग आएगा ही नहीं और हमेशा जो है द्वापर युग चलता रहेगा। तो वो प्रश्न पूछते हैं कि परीक्षित महाराज ने जब कली को खोज ही लिया था तो कली का वध क्यों नहीं कर दिया। और ये बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है कि भगवान के भक्त कितने दयालु होते हैं। तो वो न केवल भक्तों के लिए दयालु होते हैं, वो अभक्तों के लिए भी दयालु होते हैं। अब वो कैसे दयालु होते हैं इसको हम समझते हैं।
तो महत्वपूर्ण बात क्या है कि ये जो कलयुग है, ये कलयुग कैसे धीरे धीरे बढ़ेगा और कैसे ये कलयुग हम सबको अपने अंदर समा लेगा और इससे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये समझना बहुत आवश्यक है। तो पहले क्या होता था, पहले भी कलह थी, लेकिन पहले कलह सामाजिक स्तर पे दिखाई कम देती थी, और कलयुग में क्या होगा, कलह सामाजिक स्तर पे दिखाई देगी। जैसे आप किसी की कार में खरोंच भी आप गलती से लग जाए तो वो एकदम से बाहर निकलेगा और आपसे लड़ने लगेगा। कभी-कभी तो रोड रेज में लोग गोली भी चला देते हैं। तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि कलयुग का प्रभाव है हम सबके ऊपर। और एक राजा के रूप में परीक्षित महाराज ये समझते हैं कि उनकी जितनी भी प्रजा है उनकी रक्षा करना उनका कर्तव्य है। क्योंकि उनकी रक्षा करना उनका कर्तव्य है, इसलिए वो पूरे समय कहीं ना कहीं अपने जो रहते हैं। जब वो भ्रमण पे रहते हैं तो उन्हें एक जगह समझ में आता है कि यहाँ कुछ तो ऐसी बात चल रही है जो कलयुग, कुछ ऐसा चल रहा है जो कि कलयुग में ही हो सकता है। तो वो क्या देखते हैं, वो एक बड़ा विचित्र सा दृश्य देखते हैं। वो देखते हैं कि एक गाय है जो बहुत दुखी है, रो रही है, और एक बैल है जिसके तीन पैर कटे हुए हैं और वो एक पैर बस बचा है और उसको भी काटने का एक व्यक्ति प्रयास कर रहा है जो बड़ा विभत्स दिखता है, काला है बिल्कुल, लेकिन उसने राजा के कपड़े पहने हुए और मुकुट भी पहना हुआ है। तो परीक्षित महाराज ये देख के भौचक्के रह जाते हैं कि उनकी प्रजा में वो ये नहीं सोचते थे कि केवल ह्यूमन बीइंग्स आते हैं, उनकी सोच ये थी कि मेरी प्रजा में सबको ही आता है, जितने भी प्राणी हैं वो भी मेरी प्रजा है। जैसे हमने देखा था युधिष्ठिर महाराज भी ऐसा ही सोचते थे, इसलिए वो दुखी थे कि कुरुक्षेत्र की लड़ाई में इतने हाथी और घोड़े भी मारे गए। इसी प्रकार से भाव परीक्षित महाराज का भी है। तो वो दुखी हो जाते हैं कि मेरे इस राज में ऐसा कैसे हो सकता है कि गाय को कोई इतनी तकलीफ दे रहा है और बैल को इतनी तकलीफ दे रहा है। तो इसलिए वो उस चीज को रोकने का प्रयास करने का निर्णय लेते हैं और वो जो गाय और बैल है उनसे बात करने का प्रयास करते हैं। और वो जो बात करने का प्रयास करते हैं तो कई बार ये प्रश्न उठ सकता है कि कैसे गाय बैल से कोई बात कर सकता है। तो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर पाद कहते हैं कि ये महाराज परीक्षित योग में बैठे हुए हैं और योग में वो आगे का भविष्य देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से कलयुग बढ़ेगा और एक समय आएगा कि कलयुग इतना भारी हो जाएगा कि जो गाय हैं, बैल हैं और जो महिलाएं हैं और छोटे बच्चे हैं, इनका भी लोग शोषण करने लगेंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। किसी भी समाज को अगर आपको चेक करना हो कि वो समाज अच्छा है कि खराब है, तो भागवत की दृष्टि क्या है? भागवत की दृष्टि बहुत सिंपल है कि उस समाज के अंदर महिलाओं का, बच्चों का और निरीह पर पशुओं का कौन और कैसे देखभाल करता है या कौन कैसे उनका शोषण करता है। तो इस प्रकार से क्या हो रहा है आज के समाज में अगर हम देखें, प्रभुपाद तात्पर्य में बहुत गहरी बात लिखते हैं, और अगर प्रभुपाद अभी वो तात्पर्य लिख रहे होते तो उसमें थोड़ा सा वो मॉडिफिकेशन करते, हम दोनों बात करते हैं। प्रभुपाद कहते हैं कि देखो, एक अजामिल था, पूरा जीवन उसने ब्राह्मण की तरह बिताया था, एक गलत दृश्य देखने के कारण उसका ऐसा पतन होता है, ऐसा पतन होता है कि अंत में वो कहीं का नहीं रहता है, जब तक कि उसको अहेतु की कृपा मिल जाती है भक्ति वेदांत लोगों की, और वो अपने बच्चे का नाम नारायण रख देता है। बोले आज के जमाने में इतने सारे अजामिल हैं जो घूम रहे हैं धरती पे, सड़क पे, घर में, समाज में। क्यों? क्योंकि वो सिनेमा देख के वही सब देख रहे हैं जो अजामिल ने देखा था जंगल के अंदर। जो जंगल में हुआ करता था छुप के, वो अब सिनेमा में होता है, खुले पर्दे पे लोग पैसे दे के देखने जाते हैं। और प्रभुपाद अगर अभी होते तो कहते कि इंटरनेट पे वो तो घर में आ गया है, बेडरूम में आ गया है। तो ये हालत है। इस स्थिति में हमने अपने बच्चों को कर दिया है कि वो बहुत जल्दी मैच्योर हो रहे हैं। जिन चीज़ों को उनको समझने में एक समय लगना चाहिए, वो बहुत जल्दी उन चीज़ों को न केवल एक्सपोज हो रहे हैं, वो इन चीज़ों के द्वारा एक्सप्लॉइट भी हो रहे हैं। और महिलाओं की क्या स्थिति है कि आज सुरक्षित नहीं है कि कोई महिला बाहर निकले एक समय के बाद दिन में या रात में और उसके साथ कोई घटना ना हो जाए। बहुत मुश्किल है। कितना डरा हुआ है हर कोई। ये जिनकी छोटी बच्चियां हैं और जिनको कहीं जाना आना पड़ता है काम के लिए, वही समझ सकती है। और जानवरों की बात तो छोड़ ही दीजिए, हम आगे समझेंगे कि जानवरों का हाल क्या है। तो ये धर्म है। समाज क्या कर रहा है अपने बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए और निरीह पशुओं के लिए, और हम क्या कर रहे हैं, हमारा धर्म क्या है। तो इसलिए धर्म के चार पिलर बताए गए। वो जो बैल है वो स्वयं धर्म पर्सोनिफाइड है। इसलिए जब परीक्षित महाराज ये पूछते हैं कि आपके दुख का कारण क्या है, तो वो बैल ये नहीं बोलता है कि अरे सामने दिख रहा है वो आदमी मेरे पैर को काटने का प्रयास कर रहा है और आप मुझसे पूछते हो मेरे दुख का कारण क्या है, आपको दिखाई नहीं देता वो व्यक्ति जो मुझे परेशान कर रहा है। लेकिन बैल ऐसा नहीं बोलता। बैल क्या बोलता है? किसी के दुख का कारण कोई नहीं जान सकता। फिलोसोफर्स ने बहुत सारे तरीके बताए हैं समझने के, लेकिन कोई ये नहीं जान सकता कि कोई दुख में क्यों है।
तो तुरंत परीक्षित महाराज ये बात पकड़ लेते हैं, बोलते हैं कि आप तो स्वयं धर्म हो सकते हैं, तभी आप इतनी गहरी बात कर सकते हैं इतने दुख में, क्योंकि आपके तीन पैर तो कटे हुए हैं, वहां से ब्लड आ रहा है। तो वो तीन पैर कौन से हैं जो कट गए हैं, और एक पैर जिसको काटने का प्रयास किया जा रहा है वो कौन सा है धर्म का? धर्म को ऐसा समझिए, चार स्तंभों पे धर्म खड़ा होता है, और वो चार स्तंभ क्या होते हैं? वो चार स्तंभ होते हैं तपस्या, शौच या Cleanliness, दया और सत्य। अब इसमें से तपस्या, शौच और दया पहले ही नष्ट हो चुकी है। जो थोड़ी बहुत Truthfulness, सत्य बचा है, वो भी कली काल में समाप्त हो जाएगा। तो इसी प्रकार से हम देख लें कि इसका अपोजिट क्या है। इसका अपोजिट ये है कि जहां भी तपस्या की भावना नहीं रहेगी, जहां पर भी Cleanliness का ध्यान नहीं रहेगा, जहां पे भी दया नहीं रहेगी और जहां पे भी सत्य नहीं रहेगा, वो चार स्तंभ कौन से खड़े हो जाएंगे वहां पे? वहां पे अधर्म के चार स्तंभ खड़े हो जाएंगे। और ये बात ऐसा नहीं कि केवल भागवतम में हो रही है, पतंजलि योग सूत्र में हम जब bhagavadgita पढ़ते हैं, ध्यान योग, तो हम सब ने पढ़ा है कि यम और नियम होते हैं, और उसमें भी बताया गया था कि अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, शोच, संतोष, तपस्या, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान, ये वहां के भी आठ कॉन्सेप्ट हैं जिनको व्यक्ति को यम और नियम के रूप में पालन करना पड़ता है। अब ये जो हम बात कर रहे हैं बड़ी बड़ी Mercy, Truthfulness, Austerity, Cleanliness, तपस्या, शौच, दया, सत्य, आज क्या स्थिति है कलयुग में, इसको थोड़ा सा मैं पांच मिनट आपको समझाता हूँ। ध्यान से सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिए। अगर कुछ कर रहे हैं तो वो छोड़ दीजिए और ध्यान से मेरी बात सुनिए। ये जो चार स्तंभ हैं, ये चारों स्तंभ एक एक ऐसा कृत्य है जिसके कारण नष्ट होते हैं। और वो कृत्य क्या होता है, कौन सा ऐसा कृत्य है जिससे हमारे ये चार स्तंभ हम खुद ही डिस्ट्रॉय करते हैं, और जब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो फिर हम वो प्रश्न जो मैंने शुरू में उठाया था कि समाज में इतनी अशांति क्यों है, समाज में इतनी अशांति क्यों है, क्योंकि हमारे अंदर दया की भावना है क्या? हम तो जानवरों का वध कर रहे हैं। लोग, आप रोज पेपर उठाओ, पहले पेज पे बड़ा सा फुल पेज ऐड आता है कोई ना कोई gambling ऐप का, तो कहाँ से Truthfulness लोगों में बचेगी? और शराब की दुकानें तो इस तरह से खुल रही हैं, अपने ही शहर में आप देख लीजिए, और कितनी भीड़ है। मंदिरों में भीड़ नहीं है, लेकिन शराब की दुकानों में भीड़ है। और तंबाकू और गुटखा तो आप किसी भी ऑन्कोलॉजी या ऑन्को सर्जरी यूनिट में जाके देख लीजिए, उनकी दो दो तीन तीन महीने की वेटिंग चल रही है कैंसर के मरीजों के ऑपरेशन करने की, क्योंकि इतने मरीज हैं गुटखा खा खा के, तम्बाकू खा खा के। और Cleanliness तो ख़त्म ही हो गई है। आप कोई एक सीरियल उठा लीजिए, कोई एक मूवी उठा लीजिए, कुछ भी उठा लीजिए, तो वो इतना आपको करप्ट कर देगी कि आप कुछ और करने की सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, उतने में ही आप करप्ट हो जाओ। स्थितियां कितनी ख़राब हैं उसको समझिए कि शराब का जो मार्केट है पूरे वर्ल्ड में वो 215 बिलियन डॉलर का मार्केट है और करीब 336 लोग हर दिन मरते हैं शराब पीने की वजह से। जो सड़कों पे 40% एक्सीडेंट हो रहे हैं वो शराब पी के गाड़ी चलाने के कारण होते हैं। हम एड्स और car accident, illegal drugs, murder, suicide सबसे मरने वाले लोगों के संख्या को जोड़ लें, उससे ज़्यादा लोग, मतलब चार लाख अस्सी हजार लोग हर साल केवल तंबाकू खाने के कारण मरते हैं। और हम महिलाओं का क्या कर रहे हैं? तो महिलाओं का ये हाल है कि प्रोस्टिट्यूशन से हंड्रेड बिलियन डॉलर का रेवेन्यू मार्केट है वर्ल्ड में। और अगर दुनिया में 195 कंट्रीज हैं, प्रभुपाद तात्पर्य में लिखते हैं इस बात को, मैं केवल उसको सपोर्ट करने के लिए आपको डेटा के साथ बात कर रहा हूँ, आज का डेटा ये 195 कंट्रीज अगर दुनिया में है तो उसमें से 63 कंट्रीज में प्रोस्टिट्यूशन लीगल चीज है, जहां प्रभुपाद बोलते हैं कि आजकल लाइसेंस दिया जाता है ना, ड्रग्स के लिए लाइसेंस है, आप प्रोस्टिट्यूशन के लिए लाइसेंस बना सकते हो, अल्कोहल के लिए तो हमारे यहाँ भी लाइसेंस है, इंडिया में भी। और सबसे ज़्यादा प्रोस्टिट्यूशन तीन कंट्रीज में हो रहा है, बोले चाइना, इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो हम किसी चीज़ में पीछे नहीं हैं, हम इसमें भी पीछे नहीं है। Sad affair. Gambling का हाल क्या है? 449 बिलियन डॉलर का gambling का केवल कैसीनो और इसका मार्केट है, बाकी ऐप के माध्यम से इलीगली जो gambling हो रही है वो अलग है। अब हम आते हैं जो सबसे बड़ी चीज़ है जिस पे कोई बात नहीं करना चाहता, बहुत सारे रीजन है क्यों बात नहीं करना चाहता, लेकिन एक बार भक्तों को इस बात को समझना चाहिए। अब मैं जो फिगर दूंगा हो सकता है आप लोगों को बिल्कुल विचलित कर दे। हर दिन, हर दिन मिलियंस ऑफ फिशेस मारी जाती हैं। हर दिन पूरे संसार में 9 लाख गाय खाने के लिए कत्ल कर दी जाती है। 1.4 मिलियन गोट्स को मार दिया जाता है हर दिन। 1.7 मिलियन शीप मारी जाती है। 3.8 मिलियन पिग्स मारे जाते हैं। 11.8 मिलियन डक्स मारी जाती हैं और 200 मिलियन चिकन रोज मारे जाते हैं। और फिर हम बोलते हैं कि समाज में शांति क्यों नहीं है। अब आप ये फिगर जोड़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि रोज मिलियंस of animals are killed just for taste, जीभ के लिए मारा जा रहा है इनको। और हम कहते हैं कि समाज में शांति चाहिए हमको। आपको एक फिगर और मैं देता हूँ, हर दिन संसार में करीब डेढ़ लाख लोग मरते हैं, नेचुरल डेथ होती है जिस भी रीजन से, लेकिन डेढ़ लाख मनुष्य रोज मरते हैं पूरे संसार में। दो लाख अबॉर्शन होते हैं रोज संसार में। ये लीगल अबॉर्शंस हैं, इलीगल की बात नहीं कर रहे, जो फिगर है डब्ल्यू एच ओ का। मतलब जितने लोग नेचुरली मर रहे हैं जीवन जीने के बाद, उससे ज्यादा तो वुम में मारा जा रहा है। और फिर हम कहते हैं कि शांति क्यों नहीं है, या हम कहते हैं हम बहुत केयर के साथ सोसाइटी बनाएंगे, हम ऐसा मॉरलिटी की बात करेंगे। अरे कलयुग में ये सब चल रहा है और ये सब कितने बढ़िया तरीके से चल रहा है। सोचिए कि आप बाहर निकलते हैं तो आपको इसमें से किसी भी चीज के दर्शन नहीं होते, ना आपको प्रोस्टिट्यूशन दिखाई देता है, ना gambling दिखाई देती, ना स्लॉटर हाउसेस दिखाई देते, कुछ नहीं दिखाई देता, लेकिन ये सब चल रहा है। तो जब हम भागवत पढ़ते हैं तो ये भागवत हमें दृष्टि देती है कि भगवत भगवान की इच्छा क्या है और हम क्या कर रहे हैं। कलयुग कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं है, कलयुग हमारा माइंडसेट है। कलयुग एक माइंडसेट है। वो माइंडसेट जैसे जैसे खराब होता है, वही परीक्षित महाराज को अपने ध्यान में दिखाई दे रहा है। उनको ध्यान में दिखाई दे रहा है कि कैसे कलयुग बढ़ता जा रहा है और सारे धर्म के पिलर टूटते जा रहे हैं। Cleanliness खत्म हो गई है, Austerity खत्म हो गई है, Truthfulness खत्म हो गई, Mercy खत्म हो गई। आजकल हर चीज के लिए गवर्नमेंट लाइसेंस दे रही है और हर चीज में झूठ है, हर चीज में झूठ है, हर हर रिलेशनशिप में झूठ है। लेकिन परीक्षित महाराज क्या है? क्षत्रिय हैं। क्षत्रिय का अर्थ होता है शतः त्रायते इति क्षत्रिय। शतः का अर्थ होता है क्षति, हानि, त्रायते मतलब रोकना। तो परीक्षित महाराज कैसे हैं? क्षत्रिय हैं। वो चाहते हैं कि ये क्षति समाज में ना हो। तो वो क्या करते हैं, वो निर्णय लेते हैं कि ये व्यक्ति जो कली है, इसको अगर मार दिया जाए तो यहाँ से हमें छुटकारा मिल जाएगा। ये सारे जो हो रहे हैं ये कलयुग के प्रभाव के कारण हो रहे हैं। और धरती माता जो एक गाय के रूप में वहां पे उपस्थित हैं, वो कहती हैं कि ये जब से भगवान श्री कृष्ण गए हैं तो अपने साथ में सब कुछ श्री वैभव सब ले गए। बोले मेरा जितना भी ऐश्वर्य था वो क्या था? बोले जब वो चलते थे और उनके चरणों के निशान मेरे ऊपर पड़ते थे। बोले अब भगवान चले गए तो मैं बहुत दुखी हूँ। लेकिन एक राजा के रूप में परीक्षित महाराज निर्णय लेते हैं कि ये पर्सनैलिटी ऑफ कली जो सामने पर्सोनिफाइड है, इसको मार दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए। लेकिन कली भी बहुत ही चालाक है। कली क्या करता है, तुरंत अपना मुकुट उतार देता है, अपना राजसी वस्त्र छोड़ देता है, हाथ जोड़ के इनके शरणागत हो जाता है। अब इशू ये है कि जब कोई राजा के सामने शरणागत हो जाए और अगर वो सच में क्षत्रिय है तो वो शरणागत व्यक्ति का वध नहीं कर सकता। तो अब ये बड़ी फिक्स सिचुएशन है कि क्या करेंगे अब परीक्षित महाराज, क्या करेंगे, कैसे वो अब इसको कहीं स्थान देंगे। तो परीक्षित महाराज भी बहुत इंटेलिजेंट हैं, स्मार्ट हैं, तो वो बोलते हैं कि कलियुग, कली तुम ऐसा करो कि तुम ये चार चीज़ों में रहो जहाँ पे ये चार नियमों का पालन <laughs> नहीं होता है। अब कली भी स्मार्ट है, वो बोलता है कि ये चार चीज़ें तो आप जब तक रहोगे और आपका राज रहेगा आप होने ही नहीं दोगे, आप जब होने ही नहीं दोगे तो मैं कहाँ रहूँगा, और पूरे संसार पे तो आपका राज है, मेरा क्या होगा। तो बोले अच्छा चलो तुम्हें एक पांचवा स्थान भी देते हैं, उस जगह रहो। तो कलयुग पूछता है, कली पूछता है क्या पांचवा स्थान देंगे महाराज आप? बोले तुम सोने में रहो। सोने में मतलब स्लीप में नहीं, सोने में मतलब गोल्ड में रहो। तो प्रभुपाद तात्पर्य में बताते हैं कि क्यों ये बोला उन्होंने, क्योंकि बोले बहुत बार जो गोल्ड है वो झूठ तरीके से कमाया जाता है। और बोले गोल्ड है जो पैरेलल इकोनॉमी को जन्म देता है, गोल्ड है जिससे ब्लैक मनी जनरेट होती है, गोल्ड है जिससे प्रोस्टिट्यूशन चालू होता है। ये गोल्ड है, प्रभुपाद तो बहुत बड़े स्ट्रांगली बोलते हैं कि ये गोल्ड बेस्ड करेंसी भी बोले सब दिखावा है। मतलब जो हम ये गोल्ड का रिजर्व है हमारे पास और हम कागज के टुकड़े बांट देते हैं लोगों को और बोलते हैं कि यही करेंसी है, तो वो बोले कितनी भी करेंसी छापी जा सकती है। बोले इसलिए गोल्ड बेस्ड करेंसी भी क्या है, एक्चुअली फॉल्सिटी है। असली में क्या होना चाहिए, गोल्ड ही करेंसी के रूप में होना चाहिए। तो इस प्रकार से बहुत सारे, इस प्रकार से बहुत इलाबोरेटली प्रभुपाद कहते हैं कि क्यों उन्होंने ये मौका दिया कली को कि तुम झूठ तरीके से बनाए हुए धन में जाके रहो। और हमने देखा है झूठ तरीके से कमाए हुआ धन, हम सब अगर पिछले अपने अनुभवों को देखें तो कभी किसी के काम नहीं आया है। हम सबने अपने जीवन में कभी ना कभी किसी न किसी रूप में किया होगा जिसको हम जानते होंगे और उन्होंने गलत प्रकार से धन कमाया होगा। जब वो कमा रहे होंगे तब हमें बड़ा इंटरेस्टिंग लगा होगा उनका पैसा कमाना, और हमें लगा होगा कि अरे वाह देखो हमसे कितना ज़्यादा अच्छा रह रही है। लेकिन जब वो धन के साथ में कली का व्यवहार उनके जीवन में आया होगा, तो आप देखिए कि जिनको गलत तरीके से धन मिलता है उनमें संभावनाएं बहुत ज़्यादा रहती हैं कि वो इन चार प्रपंचों में फंस जाएं। या तो वो gambling करने लगते हैं, या वो इंटॉक्सिकेंट के चक्कर में फंस जाते हैं, या इलिसिट रिलेशनशिप्स में फंस जाते हैं, या वो मांसाहार करने लगते हैं। और ज़्यादातर तो ये चारों चीज़ें करने लगते हैं, क्योंकि आप कभी भी देखना कि ये चारों चीज़ें बड़ी हैंड इन ग्लव चलती है, साथ-साथ में चलती है। जहाँ पे मांसाहार मिलता है वहीं पे पास में शराब की भी दुकान रहती है, और वहीं पे आसपास प्रोस्टिट्यूट भी मिल जाएंगे आपको। क्यों होता है ऐसा? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि ये सब तमोगुणी बातें हैं, और तमोगुण का प्रभाव जब आता है तो साथ में सब चीज़ें लेके आता है। तो कोई हो सकता है बोले कि मैं सोशल ड्रिंकिंग करता हूँ, मैं तो थोड़ा सा ड्रिंक करता हूँ, मैं तो कभी कभार करता हूँ, लेकिन वो कब सोशल ड्रिंकिंग आप जिस दिन टेंशन में आएंगे वो आपके हिस्सा बन जाएगी जीवन का, टेंशन दूर करने का सो कॉल्ड, और आपको कब आदत पड़ जाएगी आप नहीं जानते। इसलिए सबसे अच्छा है इनसे बहुत बहुत दूर रहना। तो जो महान भक्त है और जो एक एडमिनिस्ट्रेटर है जिसने जाना है इस बात को, वो क्या करेगा? वो हमेशा ये प्रयास करेगा कि ऐसी बातों से समाज दूर रहे। और यही प्रयास भागवतम के अंदर भी है, और यही प्रयास परीक्षित महाराज भी कर रहे हैं। तो प्रभुपाद बताते हैं कि जो राजा होता है, वो जो सन्यासी होता है, जो ब्राह्मण होता है, और जो कोई भी पब्लिक लीडरशिप का रोल प्ले करता है, उन सबको अपने कैरेक्टर में और क्वालिफिकेशन में बिल्कुल निपुण और पक्का होना चाहिए। अगर वो पक्का नहीं है तो क्या प्रॉब्लम करेंगे? वो कभी ना कभी फंस जाएंगे कली के इस चक्कर में। क्योंकि जैसे ही आपके पास पावर आएगा और अगर आप रिस्पॉन्सिबल नहीं हो तो क्या करोगे? आप उस पावर को मिसयूज करोगे। और मिसयूज किस रूप में पावर, हमने देखा है कि कितने सारे एग्जाम होके एक अधिकारी को बनाया जाता है, प्रीलिम, मेंस और इंटरव्यू, ये वो, उसमें एथिक्स का पूरा पेपर होता है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, बहुत बार ये बड़ा सैड अफेयर है कि जब वो पावर में आ जाते हैं तो वो एक साइन करने में और करप्शन करने में कहीं पीछे नहीं रहते। और जब पकड़े जाते हैं तब उनकी पोल खुलती है दस पंद्रह बीस साल के बाद, और तब पता चलता है कि अरे ये तो इतना बड़ा करप्शन कर रहे थे। तो ये क्या हुआ? क्योंकि वो जब उस पावर वाली जोन में गए और उनका कैरेक्टर और क्वालिफिकेशन अच्छा नहीं था, मॉरलिटी उनके अंदर इनग्रेन्ड नहीं थी, इसलिए वो कली ने उनको चीट कर दिया। और कली का आप चेला बन गए, कली के आधार पे चलने लगे, और आप खुद भी चीट हुए आखिरी में, और सबको भी आपने चीट किया अपने पूरे जीवन में। तो महाराज परीक्षित को ये पता है कि अब ये सोने में जाके कली रहेगा, तो क्या करेंगे महाराज परीक्षित? बोले जहां भी इलीगल तरीके से सोना है सबको इकट्ठा किया जाए, ट्रेजरी में रखा जाए और भगवान की सेवा में लगाया जाए। तो इस प्रकार से क्या हुआ, जैसे आजकल ईडी रेड करती है, ऐसे परीक्षित महाराज की रेड होती है और वो सारे गोल्ड को इकट्ठा कर लेते हैं और सारा उनका किंगडम जो है वो बढ़िया गॉड कॉन्शियस है, वहाँ कोई इलीगल तरीके से कमाए वो सोना ही नहीं है, वहाँ सब कोई तपस्या से रह रहे हैं, सब कोई Cleanliness, Mercy और Truthfulness का ध्यान रख रहे हैं। तो क्या होगा, जब ऐसे विचार के साथ रहेंगे तो कैसे कलयुग का प्रभाव पड़ेगा? तो कलयुग का प्रभाव तो पड़ ही नहीं सकता। तो ये एक जो लीडर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसके डिपेंडेंट्स जो भी है उन सारे डिपेंडेंट्स के अंदर धर्म के आधार पर चलने की संभावना बने, उसके सारे एनवायरनमेंट को क्रिएट करना लीडर का काम है। अब वो लीडर कोई भी हो सकता है, वो लीडर राजा के रूप में परीक्षित महाराज जैसा कोई हो सकता है, वो आज के ज़माने में डेमोक्रेसी में वो कोई रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर या कोई पॉलिटिकल लीडर हो सकता है। और हम अपने समाज में भी लीडर हैं, लोग हमारी तरफ भी देखते हैं कि आप क्या करते हो, आप अपने परिवार में तो डेफिनेटली लीडर हो, तो आपका काम भी कोई ख़त्म नहीं हो जाता। अपने कम से कम परिवार में, अपने समाज में जहाँ तक आपका इन्फ्लुएंस है, ऐसा बना के रखना कि कलयुग का प्रभाव कम से कम रहे और ये चार पिलर धर्म के स्थापित रहे, ये हमारा भी कार्य है। भागवत केवल पढ़ने की बात नहीं है, बहुत आसानी से हम ये कथा को पढ़ के भूल भी सकते हैं, लेकिन अगर इस कथा से एसेंस निकालेंगे तो क्या निकालेंगे? यही निकालेंगे कि ये चार चीजें क्या मैं अपने जीवन में पालन कर रहा हूँ। और हमारे Srila Prabhupada बहुत महान आचार्य हैं, उन्होंने एक पैकेज ही हमको बना के दे दिया कि तुमको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, तुम पढ़ सकते हो तो पढ़ो, नहीं पढ़ सकते तो ये मैंने तुम्हें पैकेज दिया, चार नियमों का पालन करो। और हम सब वो चार नियम जानते हैं। वो नियामक सिद्धांत जो हैं, रेगुलेटिव प्रिंसिपल्स जो हैं, वो क्या हैं? वो यही चार पिलर्स हैं जिनको री-एस्टेब्लिश करने का एक प्रयास है। अब हम आज के सत्र में अभी तक जहां तक पहुंचे तो क्या हमने समझा कि किस प्रकार से परीक्षित महाराज ने अपनी प्रजा की रक्षा की, उनकी केयर की कली से, लेकिन किस प्रकार से कली ने जब शरणागति दिखाई तो उन्होंने उसकी भी केयर की, उसको भी एक स्थान दे दिया। क्यों दे दिया? प्रश्न ये उठता है कि क्यों दे दिया? क्योंकि जो भगवान के भक्त होते हैं वो बुरी सी बुरी चीज में भी कोई अच्छी बात ढूंढते हैं। और परीक्षित महाराज ने क्या ढूंढा? उन्होंने देखा कि अरे ये कलयुग ही एक ऐसा युग है जिसमें केवल भगवान का नाम स्मरण करके यहाँ से मुक्त हुआ जा सकता है। और बोले अगर ऐसा हो सकता है तो ये तो बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी है, तो इसको कैसे खोया जाए। इसलिए बोले कलयुग को धीरे धीरे आने दो, लेकिन तब तक ये जो टेन थाउजेंड ईयर का टाइम है, हम इतने भाग्यवान हैं कि इस दस हजार साल के समय में काल में आए हैं। इस काल में हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है प्रभुपाद के माध्यम से, गुरु महाराज के माध्यम से, भक्तों के माध्यम से, कि हम अच्छे से नाम जप कर लें और कलयुग में हमारे जीवन को सार्थक करें। तो परीक्षित महाराज ने किस प्रकार से सबकी केयर की। अब हमने देखा कि पिछले सत्रों में अगर हम जाएं और याद करने का प्रयास करें तो कृष्ण भगवान ने कैसे परीक्षित महाराज की केयर की थी जब वो उत्तरा के गर्भ में थे। तो वो जो केयर उनको मिली थी वो उसी का रेसिप्रोकेशन कर रहे थे बाहर आके। तो जब आप केयर करते हो किसी की तो वो भी आपकी केयर करेगा, ये तो रेसिप्रोकेशन है। कैसे परीक्षित महाराज, युधिष्ठिर महाराज और ये जितने राज ऋषि हुए, इन्होंने अपनी प्रजा का इतना ध्यान रखा, उनकी केयर की। युधिष्ठिर महाराज तो इतने महान है कि उन्होंने धृतराष्ट्र तक की केयर की, और धृतराष्ट्र की केयर विदुर ने भी की थी, जैसा हमने देखा। और फिर नारद मुनि ने व्यासदेव की केयर की थी जब वो दुखी थे और उनको बताया रास्ता कि आप ऐसा करिए। और ये महान जो वक्ता हुए, चाहे व्यासदेव हो, चाहे शुकदेव गोस्वामी हो, चाहे सुत गोस्वामी हो, इन्होंने हम सब की केयर की, तभी तो ये बात हम तक पहुंची। नहीं तो इतना महान ज्ञान हमें कभी पहुंचता, हमें कभी पता चलता कि धर्म के चार मूल स्तंभ क्या हैं। और Srila Prabhupada ने वो सारा संस्कृत में लिखा हुआ ज्ञान अंग्रेजी और हिंदी में ट्रांसलेट करा दिया और उस पे इतना अच्छा तात्पर्य दे दिया कि हमको वो समझ में आ जाए, हमारी मोटी बुद्धि के अंदर घुस जाए वो। तो ये प्रभुपाद की हमारी ऊपर ना केवल कृपा है, ये उनका केयर का एटीट्यूड भी है। और गुरु महाराज ने वो ज्ञान को हम तक आने का एक माध्यम बनाया और वो ज्ञान अब हम सबको बांट सकें, सब लोग मिलकर, ये हमारी केयर का रेसिप्रोकेशन है। तो जीवन में केयर तो सब कोई कर ही रहा है, जैसा मैंने आरंभ में ही बताया था कि जो पेरेंट्स हैं वो केयर कर रहे हैं कि बच्चे अच्छे निकले, जो भी प्रोफेशनल्स हैं वो अपने अपने फील्ड में केयर कर रहे हैं सबकी, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं वो भी अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं जो ईमानदार हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं वो भी जो अच्छे हैं वो यही प्रयास कर रहे हैं। लेकिन इस केयर में एक चीज की कमी है, और वो कमी क्या है? स्पिरिचुअल एंगल की कमी है। क्योंकि स्पिरिचुअल एंगल नहीं है तो ये जितनी केयर होती है ये केवल शरीर की केयर बन के रह जाती है।
केवल शरीर के स्तर पे ध्यान दिया जाता है, शरीर के स्तर पे सुविधाओं का ध्यान दिया जाता है। और वो एक कथा जो मुझे बहुत प्रिय है, मैं बार बार प्रभुपाद की सुनाई हुई कि एक स्त्री है बूढ़ी सी, और वो एक तोता खरीद के लाती है और बड़े सुंदर से एक सोने के पिंजरे में उसको रखती है, और तोता बहुत अच्छे रूप में गाता है और वो रोज सुनती है और बड़ी प्रसन्न होती है। रोज बड़ी देखभाल करती है वो पिंजरे की, बहुत अच्छे से उसे साफ करती है। एक दिन सुबह उठती है तो तोता मरा हुआ दिखता है, तो अपने पड़ोसी को बुलाती है, बड़ी दुखी होकर कहती है, देखो तोता कैसे मर गया, मैं तो रोज इतने अच्छे से पिंजरे को साफ करती थी। तो वो पड़ोसी समझदार था, वो पूछता है कि क्या आप कभी तोते को कुछ खिलाते थे? बोले अच्छा, तोते को भी कुछ खिलाना पड़ता है। इसी प्रकार से हमारा एक शरीर है और एक आत्मा है। शरीर का ध्यान तो हम सब रख ही रहे हैं बहुत सारे उपाय करके, लेकिन आत्मा का ध्यान कौन रखेगा? आत्मा का वो भोजन क्या है? इसीलिए आगे जब हम भागवत में पढ़ेंगे तो पांचवें स्कंद में बड़ा सुंदर सा एक श्लोक आएगा कि गुरु न सस्यात स्वजनो न सस्यात पिता न सस्यात जननी न सस्यात देवम न तन स्यान न पतिश्च स्यान न मोचयद ये संपुते मृत्यु। इसका अर्थ क्या हुआ? बड़ी गहरी बात है कि हम अपने आप को गुरु तो बोल देते हैं, हम अपने आप को पिता भी मान लेते हैं, जननी भी मान लेते हैं, और कहीं कहीं हमको बिल्कुल ऐसा आदर भी मिलने लगता है जैसे हम ही देवता और भगवान भी हों। लेकिन इनमें से हम कुछ भी कहलाने के अधिकारी नहीं हैं अगर हम हमारे जो डिपेंडेंट्स हैं उनको इस मृत्युलोक से बाहर निकल के भगवान की सेवा में लगाने का रास्ता ना बता पाए। तो as a father I fail if my child is not a devotee, as a mother I fail if my child is not a devotee, as a guru I fail if my disciple doesn't know about God, as an administrator, as a king I fail if there is irreligion prevalent in my country where I rule. तो ये बहुत आवश्यक है। कर्म का बंधन इतना गहरा है कि जैसे ही हम इनमें से कोई भी पोजीशन लेते हैं, हमारे डिपेंडेंट्स के किए हुए सारे गलत कृत्यों का ट्वेंटी परसेंट हमारे ऊपर आता है। और क्योंकि ट्वेंटी परसेंट हमारे ऊपर आता है, इसलिए बहुत आवश्यक है कि हम उनको ये सूत्र बताएं कि यत् करोषि यद अश्नासि यद जुहोषि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम। जो करो वो किसके लिए करो? भगवान के लिए करो। जो खाओ किसको ऑफर करके खाओ? भगवान को करो। जो तपस्या भी करो वो भी भगवान के लिए करो। तो यत करोषि यद अश्नासि यद जुहोषि ददासि यत, ये सूत्र है भक्ति का। ये सूत्र है, अगर हमें किसी की केयर करनी है तो ये सूत्र है, इस सूत्र के आधार पे उनको सिखाना है। अगर वो ये सीख रहे हैं मतलब हम उनकी केयर कर रहे हैं और हम सही लीडरशिप कर रहे हैं। और अगर हम ऐसा नहीं कर रहे हैं तो फिर हमारी लीडरशिप अच्छी नहीं है। तो केयर क्या होती है? किसी की देखभाल करना क्या होता है? केवल शरीर की देखभाल करना नहीं, लेकिन यहाँ मैं एक बहुत महत्वपूर्ण डिस्क्लेमर दूंगा कि शरीर की भी देखभाल करना है। कई बार ये होता है कि हम इतना आत्मा आत्मा में उलझने लगते हैं कि हम शरीर की देखभाल नहीं करते। हमारे डिपेंडेंट्स की शरीर की देखभाल करना भी हमारा इम्पॉर्टेंट रोल है, उनकी इमोशनल केयर करना भी हमारा रोल है, लेकिन इवेंचुअली उनकी सोल की केयर करना हमारा रोल है। तो उसके लिए क्या करना है? एक कंपैशन का एटीट्यूड आना चाहिए, एक ऐसा भाव आना चाहिए कि ये मेरे स्लेव्स नहीं हैं जो मेरे ऊपर डिपेंडेंट है, ये मुझे भगवान ने एक व्यवस्था के आधार पे जिम्मेदारी दी है कि इनको अच्छे से अच्छा करना मेरी जिम्मेदारी में आता है। ये जिस दिन हम समझ लेते हैं, हम सच में केयर कर रहे हैं। और बहुत दया की भावना आ जाए और एक जगह बैठ के हम दुखी होते रहे, बहुत दया है हमारे अंदर, नहीं, उसके साथ क्या करना पड़ेगा? कुछ उनके लिए कार्य भी करके दिखाना पड़ेगा। लेकिन होता क्या है, दया की भावना और कार्य जब होते हैं तो एक अटैचमेंट आ जाता है हमारा कि अब तो ये मेरा है क्योंकि मैंने इसके लिए कुछ किया है। तो तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है, एक रिनंसिएशन का भाव होना चाहिए कि ठीक है, मैंने अपना ड्यूटी कर दिया जो बेस्ट मैं कर सकता था, मैंने उनको एक माहौल, एनवायरनमेंट बना के दे दिया, जैसे परीक्षित महाराज ने बना के दिया कि कलयुग का प्रभाव कम रहे, जो जो भक्ति करके निकल सकते निकल जाए, जो नहीं निकल सकते, नहीं निकलना चाहते वो ना निकले। तो इस प्रकार से दया का भाव और उनके लिए कुछ अच्छा करना, केवल सोचना नहीं, लेकिन उनसे अटैच ये नहीं रखना कि हमने आपके लिए कुछ किया है तो आप हमारे लिए कुछ करोगे। और किसी न किसी प्रकार से ये न केन प्रकारेण मना कृष्ण निवेशयति, एंगेज देम इन भक्ति। तो ये बात हमें आसानी से याद रहे, इसके लिए मैंने एक, एक एक्रोनिम बनाया, care, C A R E, care, C for compassion, कि आप दया का भाव रखो, ए फॉर एक्शन, लेकिन कुछ करो भी, केवल दया का भाव नहीं कि जानवरों के प्रति बहुत दया है लेकिन एक्शन के रूप में जीरो है।
हम क्या कर सकते हैं? कहीं अच्छी गौशाला चल रही है उसकी सहायता कर सकते हैं, कोई अच्छा कार्य कर रहा है उसके पीछे खड़े हो सकते हैं, एटलीस्ट उसको हम एनकरेज कर सकते हैं। आर फॉर रिनंसिएशन। लेकिन ये सब होते हुए भी भाव क्या रहना चाहिए, मेरे, मुझे भी यहाँ से बाहर निकलना है, ऐसा ना हो कि मैं सबको बाहर निकालने के चक्कर में मैं ही यहाँ फंस के रह जाऊँ। और अंत में इवेंचुअली सबको भक्ति में एंगेज करना है, कोई भी एंडेवर आखिरी में हमको भक्ति तक ले जाना चाहिए। तो हमको एक अच्छा लीडर बनना है अगर, तो क्या करना है, ना केवल बॉडी की केयर करना है, माइंड की भी केयर करना है, सोल की भी केयर करना है, अपनी भी और दूसरों की भी। जो हम पे डिपेंडेंट हैं, जो हम पे आश्रित हैं, उनका विशेष रूप से ध्यान रखना है कि उनके जीवन में ये चार पिलर जो हैं धर्म के, ये स्थापित रहें। और बचपन से बच्चों को ऐसी फाउंडेशन देनी है कि ये पिलर उनके हिले नहीं पूरे जीवन में। तो इस पे जो इमारत खड़ी होगी भक्ति की, वो बहुत ऊंची होगी। नहीं तो क्या होगा, बहुत जल्दी वो डांवाडोल हो जाएगी। तो ये चार पिलर हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण है? आप कहेंगे हम तो चार नियम कर रहे हैं प्रभु जी, आपने इतना बड़ा लेक्चर दे दिया हमको, हम तो करते ही हैं, आप ये लेक्चर उनको दो जो नहीं करते हैं। तो हमारा एक पार्ट तो समाज में इस बात पे चर्चा करना है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, और मैं बहुत क्लियरली, मैं इतने साल के अनुभव से आपको कह रहा हूँ, बहुत सारे लोग हैं जो ये सब कार्य कर रहे हैं और अंदर बहुत गिल्ट है उनको, छोड़ना चाहते हैं। एक कोई हेल्पिंग हैंड मिल जाए उनको, जो तीन चार छः महीने उनको थोड़ा सपोर्ट कर दे, वो उससे बाहर निकल आएंगे। मैं आपको लिख के देता हूँ, जो भी आदमी नॉनवेज खाता है, वो जब पहला बाइट खाता है, हर दिन जब भी खाता है वो, उसको पता है कि उसने जीभ के लिए किसी को मारा है, और ऐसा हो नहीं सकता कि उसके अंदर कहीं कोने में थोड़ी बहुत दया ना हो, या उसको ये भावना आता हो कि मैं ये क्यों करता हूँ। लेकिन वो एक पीयर प्रेशर में, समाज जिसमें वो रह रहा है, या जीभ के लालच में खा रहा है, अगर उसको कोई थोड़ा सा सपोर्ट करेगा प्यार से, कंपेशन से, तो वो उसको छोड़ सकता है, कोई बड़ी चीज नहीं। अब हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है चार नियम? क्योंकि हमारे लिए चार नियम उन चार स्थितियों पे या चार पिलर पे वहीं पे रुक नहीं जाते। हमारे लिए ये बहुत गहरी बात है, किसी सत्र में हम बहुत विस्तार से इस पे चर्चा कर सकते हैं, लेकिन आज मैं थोड़ा सा आपको हिंट देना चाहता हूँ कि आप अपने आप इस पे मेडिटेट करो कि इवेंचुअली हमको इस जीवन में करना क्या है। हमको इवेंचुअली जीवन में ऐसा करना है कि हमारा जब अंत काल आए तो भगवान का स्मरण करते हुए हमारा शरीर छूटे, इतना हमको करना है। अब इसमें जो जो बाधाएं आ सकती हैं वो आज एंटिसिपेट करके उन पे काम करना है।
तो मान लो मैं अगर intoxicants लेता हूँ, चाहे मैं चाय का भी आदी हूँ, और मेरा मृत्यु का समय आया और मुझे चाय याद आ गई, तो चाय लोक में जन्म हो जाएगा मेरा। चाय लोक मतलब मृत्यु लोक में जन्म हो जाएगा, मतलब फिर मुझे यहाँ आना पड़ेगा। तो इसलिए कोई भी ऐसा अटैचमेंट क्यों रखना है जो अंतकाल में हमारे लिए भगवान के स्मरण में बाधा बन सकता है। अब दूसरी बात समझिए, हमने पंडिता समदर्शिना सुना है फिफ्थ चैप्टर में, भगवान कहते हैं पंडित कौन है? जो समदर्शी है, सब में भगवान का दर्शन करता है, वो ही भक्त है। अब जो सब में परमात्मा का दर्शन करता है, क्या वो किसी को मार सकता है जीव के लिए? तो जीव के लिए मारना तो एक्सट्रीम हो गई, क्या कोई किसी को वो परेशान कर सकता है? आप देखो कि मेरे जो आराध्य हैं वो सामने वाले के हृदय में है, तो क्या आप उसको दुखी कर सकते हो? तो यही बात है, गहरी बात यह है कि केवल स्लॉटर करना ही मारना नहीं होता है, बातों से स्लॉटर करना भी मारना होता है, दुखी करना भी मारना होता है, किसी को दुख पहुंचाना भी उसकी मृत्यु आधी आपने कर दी वैसा ही होता है। अब तीसरी बात क्या है, हम सबको ये विश्वास होना चाहिए कि भगवान हमारे लिए सब अच्छा करेंगे क्योंकि वो हमारे परम पिता परमेश्वर हैं। अगर ये भाव है हमारे अंदर, तो फिर ये भाव कहाँ से जागृत होता है कि मुझे कहीं से एक्स्ट्रा चीज मिल जाए जो अलाउड नहीं है लीगली, अर्थात gambling या इलीगल करप्शन। ये क्यों हमारे अंदर भाव आता है? क्यों हम ऐसा भाव करते हैं? क्योंकि हमें भगवान पे विश्वास नहीं। अगर हमें भगवान पे विश्वास होता कि भगवान मेरे लिए सब अच्छा करेंगे, तो कभी ऐसा नहीं होता कि मैं इलीगल तरीके से एक रुपए भी कमाने की सोचता, और मैं हमेशा जितना मिला है उसमें संतुष्ट रहता और किसी चीज से मेरा अटैचमेंट नहीं रहता। तो ये gambling क्या है? ये शॉर्ट टर्म गेन पाने की जो इच्छा है वो हमारे अंदर डोपामिन के रूप में ऐसा अजीब सा एक प्लेजर देती है कि आदमी फंस के रह जाता है उस प्लेजर में। इसलिए गैम्बलर्स इवेंचुअली सब गैम्बलर्स की लाइफ समाप्ति होती है बहुत बुरी तरीके से, क्योंकि gambling हमेशा स्क्यूड है, वो इस तरीके से बनाई गई है कि हमेशा जो खिला रहा है वही जीतेगा, खेलने वाला कभी-कभी जीतेगा, खेलने वाला अपना सब कुछ हार जाएगा। जैसे हमने देखा युधिष्ठिर महाराज ने gambling का मैच किया, दो दो बार हारे। क्यों हारे? भगवान यही बता रहे हैं कि मेरे भक्तों के भी अगर तुम gambling करोगे गलत तरीके से तो तुम्हें दुख तो उठाना पड़ेगा। और फिर उससे बड़ी चीज आती है जो सबसे बड़ा डिफिकल्ट ऑब्स्टिकल है जीवन में भक्ति में आगे बढ़ने के, और वो ये कि हमको तो भगवान में ध्यान लगाना इंटेंसिटी के साथ में, और अगर हमको अट्रैक्शन केवल भगवान के लिए करना है और हमारा अट्रैक्शन अगर बाकी चीज़ों पर है, भोग की वस्तुओं पर है किसी भी रूप में, तो हम कैसे भगवान पे वन पॉइंटेड अटेंशन कर पाएंगे? तो जब हम बोलते हैं कि हमको अहेतु की अप्रतिहता भक्ति करना है, जिसमें कोई हेतु भी नहीं होना चाहिए और एक धारा के रूप में बिल्कुल अनइंटरप्टेड होना चाहिए, तो वो अनइंटरप्टेड कब हो सकती है? जब हमारे इतने इंटरप्शंस होंगे जीवन में, तो हमारी भक्ति अनइंटरप्टेड कैसे होगी? तो ये चार नियम केवल ग्रॉसली नहीं है, ये चार नियम बहुत सटल लेवल पे हम सबके जीवन में भी है। ये चार नियम केवल दिखावे के नहीं है कि हमने मांस छोड़ दिया, हमने शराब को हाथ नहीं लगाया है, मतलब हम नियम का पालन कर रहे हैं। नहीं, आप भगवान के अलावा किसी भी चीज पे अगर अट्रैक्टेड हो जो तामसिक है या राजसिक है, आप पूरा सेवनटीन चैप्टर पढ़ो bhagavadgita के, भगवान ने बहुत एक्सटेंसिवली वहां पे समझाया। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये चार नियम केवल दिखावे के लिए ना करें। चार नियम हम इसलिए करें क्योंकि हम जीवन में सच में भक्ति में प्रगति करना चाहते हैं। तो कभी-कभी एक फॉल्स सेंस आ जाता है हमारे अंदर कि हाँ चार नियम सोलह माला सब कर रहे हैं बढ़िया, तो भक्ति में प्रगति क्यों नहीं हो रही? भक्ति में प्रगति इसीलिए नहीं हो रही कि चार नियम की गहराई को हमने नहीं समझा। चार नियम बहुत डीप है, आप और डीप उसका मेडिटेशन करेंगे तो और डीप निकलेंगे। तो इसलिए ये सारे चार नियम क्या करते हैं, हमारे अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन लाते हैं, हमारी एक इमोशनल स्टेबिलिटी लाते हैं, हमारी सारी एनर्जी को भगवान के लिए कॉन्सेंट्रेट करने की एक व्यवस्था बनाते हैं। और जब ऐसा होगा तो कोई कारण नहीं है कि अंतकाल में हमें भगवान याद ना आए। इसलिए कलिर दोष निधे राजन हस्ती एको महान गुणा कीर्तना देव कृष्णस्य मुक्त बंध परम व्रजेत। इसलिए कली में बहुत सारे दोष हैं, लेकिन एक महान गुण है, क्या है? भगवान का कीर्तन करके यहां से छूट सकते हैं। ये ट्वेल्थ कैंटो के थर्ड चैप्टर का फिफ्टी फर्स्ट श्लोक है। ये श्लोक क्लियर हमें बताता है कि कली में बहुत सारे दोष होंगे, लेकिन एक गुण है, और यही गुण देख के परीक्षित महाराज ने निर्णय लिया कि कली को छोड़ देते हैं। तो हम कली के गोल्डन एरा में जी रहे हैं। गोल्डन एरा में इसलिए जी रहे हैं क्योंकि कली गोल्ड में रहता है, तो गोल्ड से थोड़ा सा बच के, लेकिन इस गोल्डन एरा का फायदा उठा के, क्योंकि अभी अभी 500 साल पहले महाप्रभु आए और उन्होंने इसको बहुत अच्छे से प्रूव किया अपने पूरे जीवन काल में। तो हम अगर एक इस बात पे फिक्स अप हो जाएं कि बस मुझे harekrishna महामंत्र करना है और उसमें जो जो बाधाएं हैं उनको जैसे हटाना है मैं तैयार हूं उसके लिए, तो हमारा जो पूरा भक्ति का जीवन है वो इन चार पिलर्स पे सॉलिडली खड़ा हो जाएगा। तो ये प्रभुपाद की, गुरु महाराज की कृपा भी इसमें लगेगी।
अब हम अगले सत्र में देखेंगे कि इतना सब होने के बाद परीक्षित महाराज इतने अच्छे से राज संभाल रहे हैं, लेकिन तभी कली का भी प्रभाव है और भगवान की भी इच्छा है कि एक बड़ा अनएक्सपेक्टेड इवेंट होने वाला है, जो अगले सत्र में हम समझेंगे। और वो अनएक्सपेक्टेड इवेंट के कारण सडनली इनके जीवन में एक ऐसा टर्निंग पॉइंट आएगा कि सब कुछ टॉप सीटर भी हो जाएगा। लेकिन उस क्राइसिस में परीक्षित महाराज क्या करेंगे और कैसे वो फिर से प्रूव करेंगे कि ना केवल जन्म के समय उन्होंने भगवान के दर्शन किए हैं, जब वो अपना शरीर त्याग रहे हैं तब भी वो बिल्कुल परफेक्ट devotee की तरह जीवन जी रहे हैं। तो ये हम पिछ अगले सत्र में समझेंगे। तो आज हमने ट्वेल्थ, सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ चैप्टर को समझने का प्रयास किया। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई कमेंट हो, कोई त्रुटि सुधार हो, कोई आपको बात रखनी हो तो most welcome. Thank you so much. एक हैंड रेज है जी प्रभु जी, सुधीर प्रभु जी।
harekrishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी बड़ा आनंद आया,
धन्यवाद, प्रणाम प्रभु जी।
वो ये बातें सुन के बहुत ही आनंद आया प्रभु जी, आत्मा को बहुत आनंद मिला।
थैंक यू प्रभु जी।
इसमें एक प्रभु जी जिज्ञासा हो गई कि जैसे अभी शुरू में बताया था आपने कि युधिष्ठिर महाराज भगवान से उम्र से बड़े थे, तो उन्होंने उनको परमिशन दे दी कि अच्छा भाई द्वारका चले जाओ।
जी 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 प्रभु जी। जी।
तो मेरी ये जिज्ञासा पैदा हो गई कि भगवान तो मतलब उनका बताते हैं गीता में अपने कि उनका कोई आदि अंत नहीं है, वो तो मतलब जन्म वो तो उनका है ही नहीं, वो तो दिव्य मतलब परम परम पुरुष हैं।
जी जी।
तो उसमें वो थोड़ा सा कंफ्यूजन प्रभु जी लग गया कि युधिष्ठिर मतलब बड़े कैसे।
जी। जी प्रभु जी। जब भगवान यहाँ पर आते हैं इस लोक में, तो भगवान हमेशा एक मनुष्य के प्रकार की लीला करना चाहते हैं और यहाँ पे जब वो लीला करते हैं तो वो यहाँ के जो सामाजिक मर्यादाएं हैं कि जो बड़ा होता है उसको किस प्रकार से हमें रिस्पेक्ट करना है, वो उसका भी पालन करते हैं।
जी जी जी
तो ये भगवान की विशेषता है कि वो आदि पुरुष है, लेकिन उसके बाद भी वो यहाँ पर जब आते हैं तो वो अपने से जो यहाँ पे टेक्निकली उनसे पहले अपीयर हो गए हैं उनको वो उतना ही रिस्पेक्ट देते हैं।
जी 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 हाँ
तो ये भगवान की एक विशेष लीला है अपने भक्तों के साथ में प्रभु जी, और बड़ी इंटरेस्टिंग भी है।
जैसे संदीपनी मुनि, संदीपनी मुनि के अंडर में रहे।
अगर आप महाभारत पढ़ेंगे तो ये बात बहुत बार आएगी। जी प्रभु जी।
हम्म, संदीपनी मुनि के अंदर में भी रहे, मर्यादा का ध्यान रखा।
जी तो हाँ, यस यस यस। तो he shows, although he never grows वो 16 year of age in his appearance, Prabhupada Krishna book में बताते हैं हम सबको, लेकिन फिर भी वो करीब एक 120 इयर्स के रहे होंगे ये जब सब हो रहा है, लेकिन फिर भी ही शोज द रिस्पेक्ट, जिसको जैसा रिस्पेक्ट।
ji. जी। हम्म।
जैसे आप जब, अ, उनका द्वारका में एंट्रेंस भी पढ़ेंगे, मुझे वो बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, द्वारका में उनका एंट्रेंस बड़ा इलाबोरेटली डिस्क्राइब्ड है, पूरा एक चैप्टर है भागवतम के अंदर कि किस प्रकार से वो रिसीव करते हैं सबको।
जी। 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 हम्म।
तो वो अपनी माताओं के पास जाते हैं, सबको प्रणाम करते हैं, फिर अंत में अपनी जो उनकी अष्टभार्या और बाकी जो उनकी 16,000 रानियां उनके पास जाते हैं। तो इंटरेस्टिंग कि Lord takes care of all social etiquettes.
जी। हम्म। हर एक को सेटिस्फाई।
जी माता जी, आप कुछ कहना चाहती हैं?
हम्म।
यस।
harekrishna प्रभु जी।
harekrishna माता जी। जी माता जी।
प्रभु जी, जैसे आपने अभी बताया कि जब भगवान द्वारका जाते हैं तो वो शंख बजाते हैं प्रभु जी, तो सबको पता चल जाता है कि भगवान आए हैं। तो प्रभु जी ये जो शंख बजाते हैं, कोई शंख था कि सब समझ जाते हैं कि ये शंख भगवान ने बजाया है, या फिर हम जो घर में शंख बजाते हैं उससे कुछ भी डिफरेंट?
यस। <laughs> उनका बहुत विशेष शंख है, उनका बहुत विशेष शंख है जिसकी आवाज हर कोई जानता है, और जब तो हमें भी हमेशा याद रहेगा माता जी। तो जिस प्रकार से उनकी फ्लूट है, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है कि जब वृंदावन में रहते हैं, एक मिनट में फ्लूट करूं। जब वृंदावन में रहते हैं तो उनमें वो वृंदावन में रहते हैं तो वो बहुत सुंदर वेणु वादन करते हैं, और जब भगवान हस्तिनापुर में द्वारका में रहते हैं तो वो शंख बजाते हैं। शंख इसलिए बजाते हैं क्योंकि एक्चुअली वहां पे उनका जो रोल है शंख बजाकर सबको जगाना है। और शंख बजाकर दो बातें होती है, अगर आप bhagavadgita का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, और आपने वो पिक्चर भी देखी होगी कि अर्जुन और भगवान श्री कृष्ण एक साथ शंख बजा रहे हैं, वो बहुत सुंदर पिक्चर भी है। तो जब वो शंख बजाते हैं तो दो बातें होती हैं। वो क्या दो बातें होती हैं कि जो धार्मिक हैं, जो उनके पक्ष के हैं, उनके हृदय बहुत प्रफुल्लित हो जाते हैं कि अब भगवान का पावर बल हमारे पास आ गया। और जो उनके बैरी हैं, उनके हृदय विदीर्ण हो जाते हैं। तो जब वो, ये बड़ा सुंदर डिस्क्रिप्शन है, वो शंख का भी डिस्क्रिप्शन है भागवतम के अंदर। उनका बहुत सुंदर भगवान का हाथ है और वो बहुत धवल एकदम वाइट शंख है जो उनके हाथ में है, और वो ऐसा लग रहा है जैसे कोई हंस हो, और फिर भगवान के मुख के पास में आता है और उनके बहुत सुंदर होठ हैं, बिल्कुल कमल के भांति, और वो उसको बजा रहे हैं और वो इतना सुंदर लगता है कि अमेजिंग है वो, और उसकी आवाज़ से सब समझ जाते हैं कि भगवान आ गए। तो ये बहुत भगवान का एक विशेष एक्चुअली रेसिप्रोकेशन है भक्तों के लिए। तो वो हमारा शंख जो हम बजाते हैं वो नहीं है, वो तो अलौकिक शंख भगवान। ठीक है माता जी, एक और हैंड रेज है माता जी, कुछ कह सकती हैं? Thank you.
Hare Krishna Prabhu ji. Prabhu ji एक क्वेश्चन और
Hare Krishna. आवाज नहीं आ रही माता जी आपकी, आवाज नहीं आ रही।
जी प्रभु जी, आपने एक बार वो नामदेव प्रभु जी के यहाँ बताया था कि हमें अगर भक्ति में आगे बढ़ना है तो तीन चीजें हमको याद रखनी पड़ेंगी। एक आपने मृत्यु बताई थी प्रभु जी, और दो पॉइंट और बताए थे प्रभु जी,
हम्म।
वो कौन पॉइंट कौन से थे प्रभु?
हम्म। हमें हमेशा याद रखना पड़ेगा माता जी कि मृत्यु हमारी कभी भी आ सकती है। हमें हमेशा ये याद रखना पड़ेगा कि हमारे सबसे अच्छे जो हितैषी हैं वो भक्त हैं और कोई नहीं है। और हमें हमेशा याद रखना पड़ेगा कि माया कभी भी खेल कर सकती है। जिसने ये तीन चीजें याद रख ली उसका ये धरती पे आखिरी जीवन होगा। और जिसको ये तीन चीजें याद नहीं है, हर दिन याद करना चाहिए इन तीनों चीजों को। अपनी मृत्यु को कभी नहीं भूलना चाहिए, कभी भी आ सकती है। माया कितने भी आप भक्ति में पारंगत अपने आप को समझ लो, माया एक झटके में आपका सारा दम निकाल सकती है, इतनी पावरफुल है। और इसीलिए इन दोनों चीजों को याद रखने के लिए और इनसे बचने के लिए भक्तों का संग हमेशा रखना चाहिए। अगर हमने ये तीन बातें कर ली तो हम परफेक्ट हो जाएंगे। ठीक है माता?
Thank you Prabhu ji, Hare Krishna.
ji, thank you. Hare Krishna.
जी माता जी, आप पूछ सकती हैं।
प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
Thank you. दंडवत प्रणाम माता जी। जी माता जी।
हम्म, हम्म, प्रभु जी मतलब मेरे पास्ट में ए, बीते हुए समय में जैसे मेरी दो बेटियाँ थी हैं, मतलब दो बेटियाँ मेरी, तो तीसरा बच्चा जैसे मैंने करना चाहा, तो जब मैं गर्भवती हुई तो किसी ने मुझे दवाई दी कि ये मतलब खा लीजिए तो आपको पुत्र पैदा हो जाएगा। तो मैंने वो दवाई का सेवन किया, लेकिन उससे मेरी थोड़ी तबीयत गड़बड़ हो गई। तो मैं डॉक्टर के पास गई चेकअप करवाने, तो डॉक्टर ने कहा कि आपका बच्चा ग्रोथ नहीं कर रहा है, बढ़ नहीं रहा है आपका बेबी। तो उन्होंने मुझे एबॉर्शन की सलाह दी कि आप एबॉर्शन करवा लीजिए, बच्चा ग्रोथ नहीं करना, नहीं तो एबनॉर्मल बच्चा भी पैदा हो सकता है। तो मैंने उनकी सलाह पे गर्भपात करवा लिया था अपना। तो ये पाप तो मुझसे हो गया प्रभु जी, लेकिन क्या डॉक्टर ने मुझे ये सलाह दे के ठीक किया? harekrishna प्रभु जी।
देखिए, ये बड़ा इंडिविजुअल और हाँ, harekrishna माता जी, ये बड़ा इंडिविजुअल और पर्सनल क्वेश्चन है। आई थिंक इसको पब्लिक फोरम पे हम ऐसे नहीं डिस्कस कर सकते, लेकिन मैं आपको इतना गाइडलाइन दे सकता हूँ कि जब डॉक्टर किसी बात की ऑफिशियल रूप से सारी चेकिंग के बाद सलाह देते हैं तो वो उनका धर्म हो गया एज ए डॉक्टर। जब हम उस सिचुएशन में और हम जब निर्णय लेते हैं तो हमें भी उन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जिन बातों की हम यहाँ पे भर्त्सना कर रहे थे आज सत्र में, वो मेडिकल रीजंस पर होने वाले टर्मिनेशन या गर्भपात की बात हम नहीं कर रहे हैं। बी वेरी क्लियर, हम किन की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं जो शारीरिक क्षणिक सुख के लिए करवाए जाते हैं। तो हम जिन बात को रखना चाहते हैं वो ये है कि 2 लाख बच्चे जो मारे जा रहे हैं उनमें से 10% भी इंडिकेटेड नहीं है। 90% जो है वो कुछ और कारणों के कारण हो रहे हैं और हम उस पे चर्चा करना चाहते हैं कि अगर धर्म की स्थापना हो जाए तो वो 90% आत्माएँ जो धरती पर नहीं आ पा रही हैं उनको एक वाया मीडियम मिलेगा कि वो भी आए, भगवान की भक्ति करें और अपने जीवन को सार्थक करें। तो इंडिविजुअल लेवल पे मेडिकल रीजन से बहुत सारे इंडिकेशन हो सकते हैं, हम उनकी चर्चा यहाँ नहीं कर रहे हैं। और वो आपको डॉक्टर ने जो सलाह दी और आपने जो किया वो मेडिकल रीजन से संभव है करना उसको, और उसमें धर्म कहीं भी आड़े नहीं आता है। अगर किसी माँ के भविष्य को या उसके जीवन को संकट आ रहा है तो उसको बचाना पहली प्रायोरिटी है और ऐसे में कोई निर्णय इस प्रकार का लेने में कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन अगर मैं आपको मेडिकल रूप से बताऊं तो पांच या छह बस कंडीशन है जिसमें officially legally termination of pregnancy allowed है इंडिया में। उसके अलावा सबके लिए या तो एक बड़ा बोर्ड हो बैठ के निर्णय ले, लेगा या संभव नहीं है इंडिया में। तो ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा धार्मिक है इस मामले में, लेकिन लोग उसका रास्ता कुछ ना कुछ गलत तरीके से करने का निकाल लेते हैं। हम उस पर चर्चा कर रहे हैं। ठीक है माता जी?
harekrishna प्रभु जी। प्रभु जी इसी से रिलेटिव एक क्वेश्चन और है।
जी harekrishna.
जैसे पहले पुराने जमाने में सब लोग मतलब कंटिन्यू बच्चे पैदा करते थे, आजकल हम लोगों ने सिर्फ दो ही बच्चे पैदा करके मतलब रोक देते हैं, बच्चा पैदा नहीं करते आगे।
जी।
तो क्या हम इस प्रक्रिया को रोक देते हैं तो ये भी गलत होता है क्या?
ऑब्वियसली ऑब्वियसली प्रभुपाद का परपट इसी इसी चैप्टर के अंदर है, आप उसको विस्तार से पढ़िए तो प्रभुपाद इस बात को बहुत विस्तार से बताते हैं। इसका अर्थ ये नहीं है कि पॉपुलेशन बढ़ रही तो हम कुछ नहीं करेंगे उसके लिए, लेकिन सबके लिए एक लीगल तरीका है, एक नेचुरल तरीका है जिसकी अनुशंसा हमेशा Srila Prabhupada करते हैं। ठीक है माता जी?
समझ में नहीं आया।
प्रभुपाद ये कहते हैं कि पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए इलीगल आर्टिफिशियल मींस यूज करना सही नहीं है। प्रभुपाद ये कभी नहीं कहते कि पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं करना चाहिए। उस आप जब अपना माइंड कंट्रोल कर लेंगे तो पॉपुलेशन तो अपने आप कंट्रोल हो जाएगी। ठीक है माता जी? मौलेश प्रभु जी क्या कहना चाहते हैं?
जी हाँ प्रभु, समझ में आया।
जी जी।
harekrishna प्रभु जी।
harekrishna जी प्रभु।
प्रभु जी बहुत बहुत धन्यवाद। आज एक क्वेश्चन जो मैं कभी पूछ ही नहीं पाता था, ये माता जी ने सवाल किया और आपने उसका जवाब दिया।
जी।
हमारे से भी एक ये हो चुका है कि हमारा भी एक बेबी ऐसे ही कंडीशन थी कि एबनॉर्मल था, बढ़ नहीं रहा था, अ, उसकी धड़कनें नहीं आ रही थी।
जी जी जी।
तीन महीने के बाद हमने उसका अबॉर्ट करवाया था। और हम हमेशा से इसी उसमें थे कि हमसे एक बहुत बड़ा पाप हुआ है। और हम उसकी मतलब अगर डॉक्टर ने हमको एक पूरा बताया कि आएगा बाहर तो आपको लाइफ लॉन्ग हमेशा ही परेशानी रहेगी, वो भी परेशान रहेगा।
जी। जी।
और हमने वो सोच के कि वो परेशान ना हो तो
सही बात है। तो मल्टीपल कंजेनाइटल एनोमली बहुत बड़ी जो जन्मजात विकृतियां होती हैं उसके लिए लीगल तरीके से ऑफिशियली ये अलाउड है।
जी।
जैसे आप प्रभुपाद का परपट इसी इन्हीं चैप्टर्स में पढ़ेंगे तो एक जगह वो उदाहरण देते हैं कि एक बहुत महान ऋषि हैं जिन्होंने कुत्ते का मांस खाया तो प्रश्न उठता है कि कुत्ते का मांस क्यों खाया उन्होंने, जब इतने महान ऋषि हैं?
जी प्रभु जी।
तो वहाँ पे वो एक स्पेशल कंडीशन है, अगर आप वो शास्त्र में पढ़ेंगे तो जहाँ पे वो कथा आती है कि बहुत बड़ा दुर्भिक्ष पड़ा है, जीवन को संकट है, बहुत समय हो गया है और अब अगर कुछ नहीं खाएँगे तो मृत्यु हो जाएगी।
जी।
तो उनके पास ये धर्म संकट है कि वो कुत्ते का मांस खा लें और जीवित रहें और भक्ति में कम से कम आगे प्रयास करते रहें या आज ही अपना शरीर छोड़ दें।
जी।
तो वो ये निर्णय लेते हैं कि ठीक है, थोड़ा सा मैं ग्रहण कर लेता हूँ, कम से कम मेरा जीवन बना रहेगा तो आगे सुधार का उपाय तो बचा रहेगा। तो विभिन्न ऐसी परिस्थितियों में जो हम धर्म के सिद्धांत हैं उनको बिना डिस्टर्ब किए हुए भी ये नियमों का पालन कर सकते हैं। जैसे एक और उदाहरण मैं आपको देता हूँ, हम कहते हैं कि अल्कोहल का इंटेक अलाउड नहीं है, लेकिन बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन में अल्कोहल एज ए कंपोनेंट होता है, एज ए डिसॉल्व सॉल्वेंट सॉल्व सब रहता है।
जी प्रभु जी।
वहाँ पे लिखा हुआ है कि वो उस रूप में अल्कोहल को लेना उस पर्टिकुलर दवाई के लिए, दवाई के साथ में अलाउड है।
जी जी।
तो इस प्रकार से सबके पीछे राइडर्स हैं, एक्सेप्शंस हैं, कहाँ पे कौन सी चीज़ कैसे लगेगी। अगर हम विस्तार से पढ़ेंगे तो हमारी जो भी अ, सारे शास्त्र हैं वो बड़े प्रैक्टिकल हैं। ठीक है प्रभु जी?
जी प्रभु प्रभु जी बेटा harekrishna बोलना चाहता बोल दो harekrishna.
जी। Hare Krishna, Hare Krishna, thank you so much, thank you so much.
harekrishna.
Manoj Prabhu ji, Hare Krishna Prabhu ji, thank you.
Hare Krishna Prabhu ji.
Hare Krishna Prabhu ji, धन्यवाद प्रणाम।
Hare Krishna Prabhu ji, दंडवत प्रभु जी। जी प्रभु जी।
अब मेरा क्वेश्चन था प्रभु जी, पर्टिकुलर जो आपने केयर का जो कंसेप्ट दिया उसमें कंपैशन और रिनंसिएशन एंड उसमें ये भी था कि हाँ, हमको कंपनसेशन इतना भी रखना है कि हम इतने भी ना उसमें हो जाए कि हम अपने ही जो है ध्यान रखना भूल जाए।
जी, यस, एक्शन एंड यस,
तो मेरा ये था उसमें कहना कि जो पहले हम एक एक पढ़ते थे हम बचपन में कि अ, भग- इतना दीजिए जामे कुटुंब समाये, मैं भी भूखा ना रहूँ साधु भी भूखा ना जाए, है ना।
यस, साधु भूखा ना जाए, यस, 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 यस,
तो कई बार क्या होता है, आजकल आपने देखा होगा बहुत सारे इनिशिएटिव चलते हैं, जैसे अ, मिलाप है, कीटो है, बहुत सारी रिक्वेस्ट आती है उसमें कि डोनेट करिए आप।
हाँ, यस, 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 यस,
और कई बार वो हमारे पास रहता भी है कि हम कर भी सकते हैं, और कई बार बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट भी आती है, अपने हिसाब से हम कर भी देते हैं जहाँ हमें जेन्युइन केस लगता है कि हाँ करना चाहिए, है ना।
यस, यस,
तो वो बैलेंस कैसे करना है, मतलब कई बार क्या होता है कि हमारा भी जो रिम्यूनरेशन है वो भी लिमिटेड ही है, हम ऐसे बहुत अ, मतलब करोड़।
यस, यस। प्रभुपाद बहुत अच्छा उसके लिए फॉर्मूला दे चुके हैं। पिछले सत्र में जब हम जिन चैप्टर्स को कवर कर रहे थे उसमें प्रभुपाद ने वो फॉर्मूला दिया है। और आप अगर चैतन्य चरितामृत पढ़ेंगे तो सनातन गोस्वामी का जब वो लीला आप पढ़ेंगे तो उसमें भी वो बात आती है, वहाँ भी प्रभुपाद परपट में अपने लिखते हैं। तो मैं आपको एक ब्रॉड गाइडलाइन जो प्रभुपाद ने हम सबको दी वो शेयर करता हूँ। प्रभुपाद ने हमें बताया कि हमारा जितना भी, अ, अर्निंग है, टैक्सेस जाने के बाद में जो अर्निंग हमारा इवेंचुअल हमारे हैंड में आता है, सनातन गोस्वामी ने उसको कैसे डिवाइड किया था, 50 25 25। 50 जो है वो उन्होंने, अ, यूज़ किया, 25 उन्होंने इमरजेंसी फंड के रूप में रखा और 25 उन्होंने अपने रोज के लिए और अपने रिलेटिव्स या उनकी केयर के लिए यूज़ किया। इस तरीके से ऑलमोस्ट 50% ऑफ अर्निंग उन्होंने चैरिटी के लिए यूज़ किया। प्रभुपाद फिर उस परपट में आगे लिखते हैं कि ये प्रैक्टिकली आज जब इतनी महंगाई है तो संभव नहीं है। तो वो हमें एक फार्मूला देते हैं कि आपकी अर्निंग जो हैंड में आ रही है उसका 10% if you can help then it is good. और मैं आपको एक और अंडरस्टैंडिंग देता हूँ उसकी, अगर आप अपने घर में भक्ति का माहौल बना रहे हो तो इनफैक्ट आप अगर अपने बच्चे को भक्त बनाने का प्रयास कर रहे हो तो आप उस पर भी जो एक्सपेंडिचर कर रहे हो वो फाइनली भक्ति के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो। तो इस प्रकार से आपका तो जो भी इन्वेस्टमेंट है वो भक्ति के लिए ही हो रहा है। अगर आप इमरजेंसी में भी कोई फंड रख रहे हो, आप कोई अपना इन्वेस्टमेंट का प्लान भी बना रहे हो फ्यूचर में ताकि आप रिटायर हो सको और समय पे अपनी भक्ति और अच्छे से और तीव्रता से कर सको, तो भी आप क्या कर रहे हो, तो भी फाइनली आप भक्ति का ही प्लानिंग कर रहे हो। तो अगर हम अच्छे से समझें इस बात को तो हमारा तो हर पैनी हम भगवान के लिए यूज कर रहे हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो this is the proper understanding कि अगर हम भक-, भक्ति का स्तर अपने घर में बना लें तो बड़ी आसानी से हम तो we are using every bit of our earned money in Lord Krishna service. ठीक है Prabhu ji,
Thank you Prabhu ji, thank you.
thank you Prabhu ji, Hare Krishna. Ajit Prabhu ji, आप कुछ कहना चाहते हैं?
harekrishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
harekrishna, धन्यवाद, प्रणाम प्रभु जी। जी प्रभु जी।
प्रभु जी, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बोलूंगा कि thank you for caring for all of us by sharing this deep knowledge.
No, I am just transmitting the care which I have received over the years. Every day in the morning I remember my Shiksha Guru and my all, uh, dear friends who actually tolerated all these things over the years so that I could become, and still I am trying to become a devotee. So I am just sharing that care which I have received.
Thank you
जैसे परीक्षित महाराज ने क्या किया बाहर आके, वही केयर जो भगवान के उनको गर्भ में दर्शन हुए थे वही उन्होंने बाहर शेयर की।
जी। जी।
And you are also caring for so many devotees.
Hare Krishna Prabhu.
<laughs>
Hare Krishna Prabhu ji,
No Prabhu ji, I am just trying to emulate.
Hare Krishna.
Prabhu ji एक प्रश्न था।
दंडवत प्रणाम। हरे,
हाँ जी जी जी।
प्रभु जी बहुत।
मैं बोलना चाह रही थी।
हाँ माता जी बोलिए।
harekrishna प्रभु जी, प्रभु जी मैं भागवतम वगैरह सब पढ़ती हूँ और अ, आजकल मैं गरुड़ पुराण भी पढ़ रही हूँ। अ, मैं आपको बताऊँ, मैं तो भक्ति कर रही हूँ और हमारे बच्चे हमारे भक्ति में भी कोई बाधा नहीं डाल रहे हैं, बल्कि शुरू में जो बुरा लगता था वो भी अब हमें सपोर्ट करते हैं, मतलब हमारी भक्ति में कोई बाधा नहीं डालते हैं।
जी जी।
अ, हमारे हस्बैंड नहीं है, तो बेटा हमारा यूएस में था, यूएस से हमारी वजह से रूला पफ करके और इंडिया आ गया, तो सब ठीक है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जैसे आज का समय जो है बच्चों का खान पीन और ये गलती है, पर आजकल बच्चों को समझाओ तो बच्चे समझना नहीं चाहते, बल्कि फिर वो उनको ये लगता है ना कि हम आपके लिए रोक टोक नहीं कर रहे हैं, हमें आपका ही इतना वो सब करना। जैसे उन्हें पहले बुरा लगता था, धीरे धीरे वो हमारे लिए उन्होंने इंतजाम कर दिया कि नहीं मम्मी के लिए कोई मम्मी जैसे करना चाहती है वैसे करने दो। तो अब वो हमारे लिए तो कोई बाधा नहीं है, लेकिन जैसे बच्चे गलत जिंदगी जीते हैं, खाना पीना गलत है तो हमें बुरा लगता है, क्योंकि कुछ भी हो, भले ही हम माया मोह में ना फंसे कि हाँ हमारा कुछ नहीं, लेकिन अब भौतिक जीवन में जब तक हैं तो बच्चे तो हमारे अपने हैं। कोई भी हमारा अपना है तो वो गलत करता है, उसका बुरा होता है तो बुरा लगता है। तो इसके लिए क्या करें, मन बहुत दुखी होता है, लेकिन फिर मन को समझाते हैं ठीक है, कम से कम हमारी भक्ति को तो वो आगे बढ़ने दे रहे हैं। और हमारे यहाँ कहा जब नहीं मानते हैं और सबको बुरा लगता है तो ठीक है, जो जैसे जी रहा है, सबके अपने अपने कर्म है।
यस।
तो किस तरह से इस चीज को सुधार सकते हैं?
यस। इसको समझने के लिए जो मैंने आपको केयर का एक्रोनिम बताया, सी ए आर ई, इसीलिए हमने उसमें ये समझा कि केयर में कंपेशन भी है, उसमें एक्शन भी है, लेकिन उसमें एक रिनंसिएशन भी है कि हमने अपना कंपेशन भी दिखा दिया, हमने अपनी करुणा भी उन पे उड़ेल दी, हमने उनको इतना अच्छा काबिल बना दिया कि वो यूएस में इतना अच्छा परफॉर्म कर सकें अपने जीवन में, हमने इतना अच्छा उनके लिए सब कुछ व्यवस्था भी कर दी, हमने उनको सबसे जो पराकाष्ठा है भक्ति की वो भी हमने उनको दर्शन करा दी कि इस प्रकार से होती है। अब उसके बाद तीसरा एस्पेक्ट आता है आर फॉर रिनंसिएशन, कि अब हम अगर कोई फॉलो नहीं कर रहा है तो हम उससे दुखी नहीं होंगे, हमने उनके लिए व्यवस्था बना दी, एक समय आएगा हम उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, और जब जब जितना हो सकेगा उनको हम प्रसाद खिलाते रहेंगे। जब जब हो सकेगा तो साल में एक आध बार उनको कहीं ना कहीं हम धाम यात्रा पीछे पड़ के ले जाएंगे कि हम अकेले कैसे जाएंगे, साथ में चलो। इस प्रकार से हम जब उनको एक थोड़ा-थोड़ा एक्सपोजर देते रहेंगे तो धीरे-धीरे उनका जो सोच है और जो अनुभव है वो बदलेंगे। एक बहुत बड़ी बात मुझे बहुत शुरू में मेरे शिक्षा गुरु ने समझाई थी और वो ये थी कि कभी भी अपने घर वालों को आप प्रीच करने का प्रयास मत करो, क्योंकि घर वाले आपके सारे तरीके के उसको जानते हैं, देख चुके हैं, इसलिए वो आपसे बहुत जल्दी प्रीचिंग के लेवल पे इम्प्रेस नहीं होंगे।
जी।
लेकिन जब हम सीरियसली कोई चीज़ करेंगे तो हो सकता है कि एक समय आए जब वो उनके अंदर भी भावना जागृत हो। तो एटलीस्ट वो इतने फेवरेबल हैं कि आपके उसमें कोई बाधा नहीं आ रही है, तो आप बढ़िया अच्छे से भक्ति करिए, प्रसन्न रहिए और भगवान का नाम जप करिए।
जी ये प्रभु जी पहले पहले उनको ये हमारी भक्ति इतनी नहीं अच्छी लगती थी, हम यही कहते हैं कि भगवान से प्रार्थना करते थे और भगवान ने इतना हमारे लिए अच्छा कर दिया कि हमारे लिए पॉजिटिव है।
जी। हाँ, लेकिन अब लगने लगी। तो इसी तरह एक समय आएगा जब जी।
तो अभी भी हम भगवान से ही प्रार्थना करते हैं और उन्हें प्रसाद भी खिलाते हैं, और वो इतना भी कहते हैं कि जैसे अगर हम उनके साथ नहीं रहते, हाँ हाँ, तो वो ये भी कहते हैं कि मम्मी हम आपके लिए, आप हमारे साथ रहिए, हम आपके फेवर की बात करें, हम आपको वृंदावन ले चलें, मम्मी आपको हम वहां ले चलें, इससे आप खुश होंगे, आप हमारे साथ रहेंगे।
यस। आज हम सब लोग उनके लिए प्रार्थना करते हैं, चलिए आज हम सब लोग प्रार्थना करते हैं। यस। <laughs> यस।
तो मतलब वो हमें
तो ये सब जो अज्ञात सुकृति बन रही है उनकी, डेफिनेटली इससे उनकी भक्ति आगे आएगी।
जी
कभी-कभी प्रकट रूप में इस जीवन में नहीं आएगी, कोई बात नहीं, हमने अपना पूरा प्रयास किया। बहुत अच्छा, वेरी नाइस।
धन्यवाद प्रभु जी, धन्यवाद प्रभु जी।
माता जी आप कुछ कहना चाहते हैं? एक हैंड रेज और है।
harekrishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
दंडवत प्रणाम माता जी, harekrishna जी माता जी।
प्रभु जी, जैसा कि मैं आपका एक वीडियो देख रही थी, यूट्यूब पे सुन रही थी, उसमें आप श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी को बताते हैं कि आ, उसमें आप बता रहे थे कि जैसे भक्ति में आते हैं लेकिन फिर भी हमारे अंदर है ना फॉल्स ईगो रहता है वो, और फिर हम भक्ति में प्रोग्रेस भी नहीं कर पाते हैं, तो वो फॉल्स ईगो कैसे कम करें और मतलब ह्यूमिलिटी कैसे आएगी?
हम्म। हम्म।
आप ये वर्ड यूज करते हैं ह्यूमिलिटी, तो ह्यूमिलिटी कैसे आएगी ऐसा मेरे लेवल पे, जैसे कि मैं एक स्टूडेंट हूँ क्लास नाइन्थ की, है ना, और मैं ह्यूमिलिटी कैसे लाऊं, मतलब फॉल्स ईगो कैसे कम करें, इसलिए प्लीज थोड़ा इसको।
यस। हम्म, हम्म। बेटा आप अभी इतना अच्छा कर रहे हो भक्ति में और इतना आप गहराई में सोच रहे हो, मतलब आपके अंदर बहुत सारी ह्यूमिलिटी है। अदरवाइज ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस उम्र में इतना गहराई से आपको फिलोसॉफी समझ में आने लगे। We are so thankful to you and we are thankful to all the everyone and especially to you because you are doing such nice in your devotional service.
अब ह्यूमिलिटी कैसे आती है, इसको थोड़ा सा समझते हैं, प्रभुपाद कैसे समझाते हैं। प्रभुपाद बताते हैं कि ह्यूमिलिटी आती है जब हमारी फॉल्स ईगो या मिथ्या अहंकार नष्ट होता है। हमारा मिथ्या अहंकार क्या है? हमारा मिथ्या अहंकार ये है कि हम अपने आप को शरीर और शरीर से जुड़ी उपाधियों से पहचानते हैं और आत्मा के रूप में हम अपने आप को नहीं जानते। अब क्या होगा ऐसा कि हमारा ये अहंकार टूटेगा कि मैं तो जो, आ, प्रभुपाद एक फ्रेज यूज करते हैं, I am lord of all I survey, मतलब जो जो मुझे दिखता है वो सबका भोक्ता और महेश्वर मैं हूँ। लेकिन भगवान क्या कहते हैं फिफ्थ चैप्टर में? भगवान कहते हैं कि सर्वलोक महेश्वर मैं हूँ, महेश्वर तुम नहीं हो। तो ये ह्यूमिलिटी कैसे आती है, इसको जागृत करने का सबसे आसान तरीका प्रभुपाद कहते हैं भक्तों का संग करना है। जब भक्तों का संग करते हैं, भक्तों की सेवा करते हैं, तो क्या होता है, एक समय आता है जब हम सेवा करेंगे तो कुछ सेवा हमारी किसी को अच्छी लगती है, कुछ सेवा हमारी किसी को अच्छी नहीं लगती है। जब अच्छी नहीं लगती तो वो हमें नेगेटिव फीडबैक देते हैं, और वो नेगेटिव फीडबैक जो है वो ही हमारे अंदर ह्यूमिलिटी का जन्मदाता बनता है। क्योंकि पहली बार हमारी फॉल्स ईगो को चोट पहुंचती है, अच्छा मैं भी कोई काम अच्छा नहीं कर सकता हूँ, ऐसा भी हो सकता है क्या, मेरे से भी क्या कभी कोई गलती हो सकती है। तो इस प्रकार से धीरे-धीरे हमारा जो है मार्जन होता जाता है। उसको एक बड़े अच्छे एग्जाम्पल से समझाया जाता है कि जैसे एक कोई, आपने अगर कभी देखा हो कि स्टोन्स को पॉलिश कैसे किया जाता है, छोटे मार्बल्स को, तो वो कैसे पॉलिश करते हैं, वो बहुत सारे मार्बल्स को एक साथ एक रोटेटरी उसमें रख देते हैं और वो घूमता रहता है ऐसे गोल गोल, और वो जितने शार्प एजेस रहते हैं वो एक दूसरे से टकराते जाते हैं, टकराते जाते हैं, और जब रात भर वो मशीन चलती है, सुबह सुबह आप आएंगे तो सारे मार्बल जो हैं वो बिल्कुल शाइनिंग और राउंड हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि एक दूसरे से टकरा टकरा के सारे शार्प एजेस उनके समाप्त हो जाते हैं। ऐसे ही जब हम भक्तों का संग करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो हमारा भी वो मार्जिन, वो एक्चुअली हमारे शार्प एजेस, हमारे फॉल्स ईगो, हमारी नेगेटिविटी, उसकी क्लीनिंग चलती रहती है। तो ओवर द टाइम धीरे धीरे we realise कि हाँ, I am becoming more and more humble. So doing seva is the way to humility. तो तृणादपि सुनीचेन तरोरिव सहिष्णुना अमानिना मानदेन कीर्तनीय सदा हरि। And humility is the gateway to constantly chant Hare Krishna.
जी।
ठीक है माता जी,
जी प्रभु जी, धन्यवाद प्रभु जी।
thank you, thank you माता
मैं पता है, अ, मैं ना क्लास एट में आपका यूट्यूब पे वीडियोस देखती थी और फिर मुझे लगता था कैसे जूम मीटिंग्स पे आते हैं, तो मैंने आपसे एक बार कमेंट सेक्शन में पूछा था कि, अ, ग्रुप कैसे ज्वाइन करें, आप ग्रुप के बारे में बताते थे तो, और फिर मैंने ज्वाइन किया।
जी। ओके ओके, अच्छा,
फिर सिक्स जनवरी को यू नो फर्स्ट क्लास मैंने जूम पे अटेंड किया और मुझे बहुत अच्छा लगा। और फिर मैं, और फिर मैं बस आपकी वजह से bhagavatam पढ़ रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है।
thank you माता जी, thank you so much. You are you are so inspiring and sometime I do get comments. एक और एक प्रभु जी हैं, वो भी नाइन्थ क्लास में हैं, तो मैं तो बड़ा अमेज्ड हो जाता हूँ कि कैसे ये बच्चे जो हैं प्रभुपाद की कृपा के पात्र बन गए। आप सब लोग पूर्व जन्म में बहुत अच्छे भक्त रहे हैं और थोड़ा बहुत कुछ जो रह गया वो इस जन्म में हम लोगों को संग देने आ रहे हैं। We are so thankful to each one of you, specially to all the kids. I have no words to say because I started my devotional life somewhere when I was in 11th. So I envy you all people ki, uh, you are starting before me. Thank you so much.
जी प्रभु जी, आपने जो है ना, आपने जो है ना यूट्यूब की बात की ना कि एक और है जो क्लास नाइन्थ में है, वो एक्चुअली मैं ही हूँ।
अंकित प्रभु जी कुछ कहना चाहते हैं? जी। हाँ।
वो मेरा यूट्यूब अकाउंट है ना, पंचम गुप्ता बना हुआ, तो वही।
ओके, अच्छा, okay okay, very nice, very nice बेटा, so kind of you, very nice.
ठीक है, harekrishna प्रभु जी।
ठीक है, Hare Krishna, Hare Krishna, thank you so much.
Hari बोल, हरी बोल। हम आपके सब लोग बहुत आभारी हैं जो हमको सुनने को मिलता है आध्यात्मिक की बात।
Thank you, thank you. तो आज हम यहीं पे सत्र को विराम देते हैं, काफ़ी समय हो गया। Thank you so much, आप सबका बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी, harekrishna, धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद। प्रवीण प्रभु जी हैं कि चले गए?
हरि बोल, हरि बोल।
Hare Krishna, Hare Krishna, thank you so much.
Praveen Prabhu ji हैं सर, प्रवीण प्रभु जी हैं,
हैं प्रवीण प्रभु जी कहाँ हैं? अच्छा, ओके।
harekrishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
क्योंकि भागवत के आखिरी में रामायण सुनना भी उतना ही इम्पोर्टेंट।
<laughs> प्रभु जी ब्लैकआउट में है?
नहीं, ब्लैकआउट चारों तरफ से जब ज्ञान की बम्बार्डमेंट हो रही हो, ब्लैकआउट मतलब इतना ज्यादा प्रकाश, black Already out.
Black is out, <laughs> black is out.
और ब्लैक जहाँ तक है, मतलब कई बार जब कोई इस तरह ब्लैक की बात करता है तो मुझे लगता है मैं पर्सनल स्किन के बारे में बात कर रहा है, somebody is talking about my complexion only. <laughs> That is how I take it. So, <clears throat> today's session, it was, it was, uh, very, very much amazing, and, uh, including all the questions which were asked in end of the session. Um, आपकी एक बात जो है वो, जब आप कह रहे थे कि एक दूसरे को अगर, अ, भक्त देखेंगे, सम पंडिता समदर्शना की बात हो रही थी, तो <laughs> प्रभु जी बोले कि अगर, अ, रामचरितमानस की बात नहीं करेंगे तो पूरा नहीं होगा, तो इसलिए एक <laughs> वैसे आज मेरा इरादा नहीं बोलने का इस तरह से।
हम्म, जी। एक्चुअली
हाँ, तो गोस्वामी जी लिखते होता
नहीं, नहीं, आपको तो हम लोग हम लोग सुबह तक सुन सकते हैं, हमें कोई परेशानी नहीं।
है।
आप बोलते रहिए, हम सुनते रहेंगे।
नहीं, कल वैसे मेरा एक टॉक है मारीच प्रसंग जी, पब्लिक पब्लिक टॉक है एक्चुअली वो,
अरे वाह! अरे वाह! कितनी बजे? अच्छा, public talk, okay.
that may come on YouTube later.
मैंने देखा वो आपका स्टूडेंट्स वाला भी देखा, और एक आपने कहीं रामचरितमानस पे कोई स्टेज पर भी कुछ अच्छा बोला है।
अच्छा, हाँ वो प्रभु जी एक फंक्शन था, मैं
हाँ। बढ़िया, अच्छा, बहुत अच्छा Prabhu ji, I am so happy and I was talking with my wife, she asked me कि ये प्रवीण प्रभु जी को इतना कैसे रामचरितमानस आता है, तो मैंने बोला ये अभी की बात नहीं है, ये जब वो इंटर्नशिप में थे और मैं पीजी कर रहा था तब भी उनको इतना ही आता था। तो <laughs>
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, बट हाँ अभी बात कर रहे थे माता जी से आप, तो कल मेरे पिताजी से मेरी बात हो रही थी, तो I was telling कि हम दोनों जाते थे रामचरितमानस सुनने के लिए when I was in class fifth और सो।
ओह यार देखो यही बात है ना जो आज हम बात कर रहे थे कि बचपन से जो संस्कार दिए गए, सोचिए।
मुझे एग्जैक्टली तो मेरे फादर ये कह रहे थे कि आ, मुझे याद नहीं है वो कौन से संत थे, तो I told him कि आ, दो लोग थे वृंदावन से, टाट बाबा और परमात्मानंद महाराज, जो उन्होंने क्या प्रकरण डिस्कस किया था, मतलब it was पूरा क्लियर एकदम।
हम्म। अच्छा, वो भी याद है आपको, वाह।
आज भी वो वो प्रसंग मुझे मतलब तब से इतना प्रिय है, वो लोगों ने जो डिस्कस किया डेढ़ घंटा, वो मतलब मैं पूरा रिसाइट कर सकता हूँ वापस एज it is.
वाह।
वो, वो बात थी। खैर आइए हम लोग पंडिता समदर्शना पे आते हैं।
हाँ।
वो स्वामी जी लिखते हैं कि उमा जे राम चरत चरण रत विगत काम मद क्रोध, तीन चीजें त्यागनी है, विगत काम मद क्रोध, निज प्रभु मैं देखें जगत कहीं सन करें विरोध। कोई ऐसा व्यक्ति, कोई ऐसा जीव, कोई ऐसा प्राणी चर अचर में कुछ नहीं मिलेगा जब हमको ये तीनों चीजें है ना चली जाएं जीवन से, और तो जो विनम्रता है वो स्वतः आ जाती है, भगवान सब में दर्शन देने लगते हैं। तो ये बात आपने बीच में कहा था कि जब सब इस दृष्टि से देखने लगते तो हम उसको क्या हर्ट कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते, सवाल ही नहीं उठता हर्ट करने का। एक जो क्वेश्चंस आए थे उन पर बस एक सजेशन देना चाहता हूँ मैं कि आपने ना एक सेशन लिया था पेरेंटिंग वाला, जिसमें 7.15
यस, यस, यस।
चर्चा की थी, तो जिनके क्वेश्चंस, हाँ वो यूट्यूब पे है, और जिनके भी आज वो क्वेश्चंस थे वो प्लीज उस सेशन को जरूर देखें और प्रभुपाद जी का परपट पढ़ें 7.15 का।
हाँ, हाँ, वो है यूट्यूब पे। जी।
तो उनके बहुत सारे सवाल इस बात को लेकर के क्लियर हो जाएंगे कि उन्होंने वहां पे नराधम शब्द की जो व्याख्या की है और उसमें बात की है, वो पेरेंटिंग पर एक आघात है। सिर्फ तीन लाइनें लिखी हैं, लेकिन उसको अगर ध्यान से मेडिटेट करेंगे तो समझ जाएंगे कि बच्चे कितने भी हो सकते हैं, पर हमको बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो मतलब, और राइट है कि यहाँ पर मतलब पब्लिक फोरम पे वो सब बात ना करे तो आ, ठीक रहेगा। बट पर्सनली आप प्रभु जी से मिलके डिस्कस कर सकते हैं। मेरी बहुत सारी समस्याएं रहती हैं, मैं पब्लिक में बताऊं तो मैं प्रभु जी से पर्सनली बात करता हूँ, है ना। और वो समय समय पर मुझे उससे, जैसे नृग महाराज को निकाल लिया था, ऐसे ही
मिसगाइड करते रहते हैं। <laughs>
मुझे उस कूप से बाहर निकाल लेते हैं। तो हाँ, इस तरह से जो है वो प्रभु जी हम सबकी हेल्प करते रहते हैं। और आ, ये जो है वो आ, माया, हाँ एक चीज मुझे बड़ी आकर्षक लगी, मैंने वो सेशन नहीं सुना, माता जी ने उस पर वो किया था, मैंने वो सुना नहीं है, तो I will browse की वो आपके किस यूट्यूब वीडियो में है।
मैं आपको शेयर कर दूंगा प्रभु जी।
मृत्यु है जिसका हमेशा स्मरण करना चाहिए, याद रखना चाहिए ना, मृत्यु, भक्त और माया।
हम्म, जी जी।
ना, माया
अच्छा, वो रिकॉर्डेड नहीं था प्रभु जी, वो तो हमारे बहुत अच्छे devotee हैं, अ, वो भी डॉक्टर हैं, नामदेव प्रभु जी।
जी जी
उनके घर में उनके विग्रह का वो हर साल बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, होम कमिंग।
ओ,
तो उसमें randomly they ask me to speak something,
ओ, अच्छा।
तो मैंने आपका नाम लिया और बोल दिया।
अरे
मैंने बोला इसका आगे का परपट प्रवीण प्रभु जी समझाएंगे, बताइए प्रभु जी।
तो <laughs> मैं तो उसे बस खाली एक संस्मरण जोड़ देना चाहता हूँ। मतलब वो बहुत ही अमेजिंग है।
जी।
मुझे ऐसा लगा कि अ, मुझे अपने एक तो ये चारों जो प्रिंसिपल्स हैं, मैं तो उनको ठीक से फॉलो भी नहीं कर पाता पूरे तरह से, और मुझे और सूक्ष्मता से देखने की आवश्यकता है, पहली बात।
जी।
दूसरी बात है कि भगवान ना, अ, भगवान राम के विषय में बात करूं तो उनको पांच तरह की लीला उन्होंने की। अगर पूरे उसमें देखें हम तो पांच लीलाएं उनके पूरे उसमें लीला काल में। पहली थी बाल लीला, दूसरी है विवाह लीला, और तीसरी वन लीला, और चौथी है रण लीला, और पांचवी है राज्य लीला, जिसमें राम राज्य की बात की गई है। प्रत्येक लीला इस प्रकार की है जिसमें एक बहुत ही उच्च वो आ, माया का प्रभाव दिखा और वो मोह में चले गए। बाल लीला में भुसुंडी जी को मोह हो जाता है, विवाह ब्रह्मा जी को मोह होता है, वन लीला में सती जी को मोह हो जाता है, रण लीला में गरुण जी को मोह हो जाता है, और राज्य लीला में वशिष्ठ जी को मोह हो जाता है।
हम्म, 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 वाह। हाँ,
तो माया इतनी प्रभावशाली है, मतलब इसमें मैं एक एक को पकड़ के थोड़ा थोड़ा बोलूं तो आप समझो कि बाल लीला में भुसुंडी जी को मोह हो जाता है, जिन्होंने भुसुंडी रामायण कही गई, वो सबसे बृहद रामायण है।
यस, यस, हाँ,
वो जिन्होंने इतना कुछ कहा वो खुद मोहग्रस्त हो जाते। ब्रह्मा जी जिनसे तो हमारे ये चल ही रहा है परंपरा, है ना, ये परंपरा ही है, वो भगवान के विवाह में मोहित हो जाते हैं।
वेद निकले यस। हम्म।
भगवान की माया इस प्रकार की है। वन लीला में सती जी का क्या तोड़ होगा, क्या उनके सामने कोई एग्जिस्ट करेगा, वो मोहित।
<laughs> हाँ।
रण रणलीला में गरुण जी जब वो सांप सर्प वाला वो बंधन जाते हैं तो वो मोहित हो जाते, जो कि मतलब भगवान के हमेशा साथ रहते, कभी उनसे अलग ही नहीं हुए, मतलब नारायण स्वरूप कहा जाता है उनको स्वयं।
हाँ, हम्म।
तब और राज्य लीला में वशिष्ठ जी को मोह जाता है। वशिष्ठ जी वो हैं जिन्होंने वशिष्ठ महारामायण जैसा ग्रंथ कहा है, सिंगल वॉल्यूम में नहीं है वो।
ग्रंथ लिखा, यस। हम्म।
अगर उसको संस्कृत में और उसके जो भी टीकाएं हैं वो आप देखोगे, तो मैं खोज रहा था, मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं उसको खोल के पढ़ पाऊं। और वो पूरा का पूरा मतलब bhagavadgita को कह लीजिए कि bhagavadgita का एक्सप्लेनेशन है सॉर्ट ऑफ।
हम्म।
भगवान राम को जो है उन्होंने वो शिक्षाएं दी हैं जो भगवान कृष्ण ने अर्जुन को दी आकर के, ऐसा है, मतलब सारे प्रकार के योग और सब बताए, और वो स्वयं मोहित हो जाते।
ओके। हम्म।
तो माया से तो मतलब ये है कि भगवान खुद ही कहते हैं ये बात कि माया तो इतनी दुरत्या है, है ना, ये है माया दुरत्या, है ना।
हम्म, मम माया दुरत्यया, यस।
लेकिन भगवान ने उसके आगे, उसी के जस्ट आगे उसका सोल्यूशन दे दिया है।
हम्म। हम्म।
तो बस भगवान का चरण पकड़ लेना है, इतनी ही बात है। भगवान की शरणागति ले लेनी है, इतनी ही बात है, इसके अलावा और कुछ है नहीं। ये अगर हम पकड़ के रखें तो शायद, और भक्तों के साथ रहेंगे। आपने इतनी बढ़िया बात करी, मेरा मतलब मन बहुत प्रसन्न हो गया कि भक्त कृपा करेंगे तो ही भगवान के चरण पकड़ मिलेंगे,
हम्म।
भक्त नहीं कृपा करेंगे तो भगवान के चरण पकड़ नहीं मिलेंगे। और मृत्यु का भय तो ऐसे क्या मृत्यु, लेकिन यह है कि एक अवसर मृत्यु है। मृत्यु को अगर हम, मैं आठवें चैप्टर की दृष्टि से जब देखता हूँ तो भगवान ने प्रयाण काल की बात की है, वहां पे उन्होंने मृत्यु शब्द ही नहीं लिखा, कहा ही नहीं।
हम्म।
भगवान ने प्रयाण काल की बात की है।
यस।
प्रयाण काल का मतलब एक अवसर है कि इस ट्रेन से उतर के उस ट्रेन में बैठना है। वो टिकट कहाँ से मिलेगा?
हम्म।
वो टिकट जो है वो भक्तों के द्वारा मिलता है, और उसकी जो टिकट की क्रिएटिंग अथॉरिटी भगवान स्वयं है। है, तो मृत्यु तो जो है वो एक द्वार बन जाता है। जब अगर हमको भगवान की माया से बचने के लिए भगवान के चरण मिले रहे, भक्तों की कृपा मिले रहे, इस प्रकार से मतलब ये मेरा छोटा सा अंडरस्टैंडिंग है जो अभी आपके सेशन में बना।
हम्म।
आप ऐसी दिव्य उसमें लाते रहते ध्यान में, तो है इसके लिए।
यस। यस।
हैं।
बहुत अच्छा। इसीलिए प्रभुपाद कहते थे कि I am worried about only one thing, that my disciples are not serious about Maya. तो वो कहते थे कि आप लोग यंग हो, इतने यंग में आपको संन्यास मिल रहा है, आपको इतना ट्रैवल करना है, you should be serious about Maya. जिन जिन ने वो बात प्रभुपाद की ध्यान रखी वो सब रह गए, और जिनको लगा कि नहीं हम तो अब माया हमारा कुछ नहीं कर सकती, वो माया के एग्जामिनेशन में फेल हो गए। तो इसलिए बहुत आवश्यक है कि हमको हमेशा स्मरण रहे कि हम कितना भी भक्ति में अच्छा कर रहे हैं, वो भी हमारे गुरु महाराज और प्रभुपाद की कृपा के कारण है। और इसीलिए बहुत केयरफुल रहना चाहिए कि हमसे कुछ भी ऐसी मिस्टेक, गलती ना हो जाए। तो प्रभु जी ने एज यूजुअल हमें बहुत अच्छा एक इंसाइट दिया, एक बहुत अच्छा कंक्लूजन भी दिया, और बहुत सुंदर तरीके से उन्होंने बताया कि कैसे कोई भी मोहित हो सकता है। Thank you so much Prabhu ji, thank you so much. Ankit Prabhu ji, एक तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप तुरंत चैट बॉक्स में अभी मैंने देखा आप सारे रेफरेंसेस तुरंत वेडा बेस और सब जगह से डाल देते हैं। Thank you so much Prabhu ji, ताकि सबको समझ में आ जाए, क्योंकि कई बार मैं विस्तार से बोल नहीं पाता हूँ किसी बात पर, लेकिन सबके पास रेफरेंसिंग रहेगी तो बाद में पढ़ सकते हैं। और प्रभु जी आप कुछ ऐड करना चाहेंगे अंकित प्रभु जी?
हाँ,
धन्यवाद, प्रणाम। आवाज़ नहीं आ रही प्रभु जी आपकी।
हाँ, harekrishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
harekrishna जी Prabhu ji, you want to add something?
आवाज आ रही प्रभु जी?
हाँ आ रही प्रभु जी, आ रही आवाज़।
नहीं प्रभु जी, सॉरी, वो नेटवर्क इशू है इसलिए थोड़ा।
ओके ओके, ठीक ठीक है Prabhu ji, thank thank you so much.
Thank you very much Prabhu ji. वो प्रभु प्रभु जी और आपका बैक टू बैक बहुत अच्छा।
<laughs> Thank you Prabhu ji, thank you so much.
Thank you so much Prabhu ji.
Hare Krishna. तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज का सत्र हम यहीं पे विराम देते हैं और आशा करते हैं कि अगली बार भी आप लोग हमें सेवा का अवसर देंगे।
हरि बोल, हरि बोल।
अगली बार कौन से चैप्टर्स आएंगे वो मैं टेलीग्राम में आपके साथ शेयर कर दूंगा। Thank you so much. Hare Krishna.